हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल? Very good morning to all of you. कल तो हमने मचाया ही, कल हमने न्यूक्लियाई फिनिश भी किया, उससे देखा कितने पीवाईक्यूज आ चुके हैं, पीवाईक्यूज बहुत सारे क्लास में भी लगा लिए, और फिर शाम को पाँच बजे हमने क्लास करी जहां पे हमने जाके प्रैक्टिस भी करी from one of the standard book, DC Pandey book, right, objective physics by DC Pandey. तो बहुत अच्छा, बहुत प्रोडक्टिव दिन गया और बहुत अच्छा लगा देख के कि जो एकलव्य मेंटरशिप प्रोग्राम हमने चला रखा है, जहाँ पे मैं आपको सिर्फ ऐसे पढ़ा के छोड़ नहीं देता हूँ, जहाँ मैं आपको पढ़ाने के बाद टारगेट भी दे रहा हूँ दिन भर के लिए और शाम को फिर प्रैक्टिस भी करवा रहा हूँ। So that is going very nicely. अभी तो लेकिन शुरुआत है, है ना, अभी बहुत कुछ बाकी है। अभी हमने सिर्फ एक पार्ट अपना फिनिश कर लिया है, that is ninth of April वाला टारगेट, न्यूक्लियाई रेडियो एक्टिविटी। हालांकि आज भी साढ़े बारह बजे ट्वेल्व थर्टी पी एम को बेटा ब्रह्मास्त्र बैच की क्लास है, जहां पे रेडियो एक्टिविटी के बचे हुए क्वेश्चन हम लोग करेंगे, क्योंकि रेडियो एक्टिविटी ही एक ऐसा पोर्शन है इस पूरे चैप्टर में जहां पे आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है और जितनी भी वैरायटीज हैं आपको सॉल्व करने की जरूरत है। आपने देखा कल, अ, स्पेशल क्लास में भी कि अच्छे सवाल होते हैं इसके अंदर, आपको हर एक वैरायटी एक बार करके चला जाना है और डेफिनेटली कोई रोक नहीं सकता आपको इसके सवाल क्रैक करने से, ठीक है। तो आज है बेटा टेंथ ऑफ अप्रैल, पूरा प्लानर तो आपके पास होगा ही, पीडीएफ मैंने दे दिया था टेलीग्राम पे, बट आज हम करने वाले हैं nuclear fission and fusion, ठीक है। तो एक बार मुझे जल्दी से बताना कि क्या मैं लाइव आ चुका हूं ना? स्टार्ट स्ट्रीम तो मैंने कर दिया यहाँ से, बट नोटिफिकेशन नहीं आया क्या? चलो ठीक है, मैं लाइव तो आ चुका हूँ, डन, ठीक है बेटा। तो आज nuclear fission and fusion निपटाएंगे। Nuclear fission and fusion पे जाने से पहले थोड़ा सा एक ओवरव्यू हो जाए इस चैप्टर का, इस टॉपिक का। तो इस बार का तरीका हमारा यही है कि हम एक बार पूरा पीवाईक्यू एक सरसरी निगाह से देख लेते हैं कि कितने सवाल, जो भी टॉपिक हम करने वाले हैं उससे कितने सवाल आए। तो मैंने ग्रीन ग्रीन में जो भी मार्क करके रखा है, ग्रीन से जो हाईलाइटेड है बेटा, वो न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आप देखोगे 2020 में एक क्वेश्चन आया था जहां पे एक रिएक्शन गिवन था और आपसे पूछा गया था इस रिएक्शन में ये जो प्रोडक्ट है, एक प्रोडक्ट तो क्रिप्टॉन था, दूसरा कौन सा होगा। ये डायरेक्ट ncert की बुक से एक रिएक्शन है। सिर्फ ncert क्यों कहें, फिजन जब भी पढ़ाया जाता है तो ये रिएक्शन पढ़ाया जाता है, वो डायरेक्टली आपसे पूछ लिया गया था। इजी पीजी क्वेश्चन था, इसको करेंगे, बैलेंस कैसे करना है ये देखेंगे। तो एक क्वेश्चन ये हो गया है ना। आपने ग्रीन ग्रीन अगर सिर्फ काउंट कर लेना है एक बार तो देखते हैं कितने क्वेश्चन आए हैं। तो ये एक और रहा, दो हो गए, ये तीन हो गए, फिजन फ्यूजन हो गया है ना, ये चार हो गए, चार क्वेश्चन। चार के बाद इस तरफ आ जाते हैं तो आपको ये 38 नंबर दिखाई दे रहा होगा, पांच है ना, फाइव सिक्स हो गया, सिक्स क्वेश्चंस दिख गए अभी तक फिजन फ्यूजन के।
उसके बाद यहाँ पे इस पेज में देखेंगे तो seven eight nine ten eleven twelve thirteen, मतलब थर्टीन तो कहीं नहीं गया, थर्टीन क्वेश्चंस तो आप प्रीवियस ईयर में देख ही रहे हैं अपने सामने, आंखों के सामने, ठीक है। तो है इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट है। और इस तरीके से जब मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना तो आपका पीवाईक्यू भी काफी हद तक होता जा रहा है। मेरा टारगेट ये है कि 50-60% पीवाईक्यू क्लास में ही हो जाए। साकार बैच की जो क्लास है बेटा 50-60% पीवाईक्यू यहीं पे हो जाए, बाकी आपका टारगेट रहेगा वो आप कंप्लीट कर लोगे। उसके अलावा जो डीसी पांडे सर की बुक है वो हम करेंगे। तो मॉडर्न फिजिक्स में बहुत जबरदस्त स्ट्रैटेजी के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं बच्चों। इस एकलव्य मेंटरशिप प्रोग्राम के तहत बहुत जबरदस्त प्रिपरेशन फिजिक्स की होने वाली है। इससे बेस्ट कुछ नहीं मिल सकता, इससे बेटर कुछ नहीं मिल सकता। बस जुड़ जाओ हमारे साथ और जबरदस्त वाली तैयारी करो। 19 अप्रैल को आपका टेस्ट भी होने वाला है स्ट्रीक वन का। तो ये प्लानर आपके पास होगा। कल मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आए कि सर पीडीएफ नहीं मिल रहा, आपका टेलीग्राम नहीं मिल रहा है ना। तो बेटा बहुत सिंपल है, आप गूगल पे जाइए, लिंक ट्री गौरव गुप्ता लिख दीजिए, लिंक ट्री गौरव गुप्ता, आपको सारा कुछ मिल जाएगा। एक ही लिंक में सब कुछ है बच्चे। आप जैसे इस लिंक को खोलेंगे ना, link T R dot double E slash Gaurav Gupta, ये देखिए Telegram channel of Gaurav sir, इसमें बस आपको क्लिक करना है, that will take you to Telegram directly. बस आपने क्लिक किया, आप टेलीग्राम तक पहुंच गए बेटा, और कुछ नहीं करना आपको। साथ ही अगर आप स्पेशल क्लास देखना चाहते हैं टेलीग्राम में मिल जाएगा लिंक, लेकिन नीचे मेरे अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक भी है, उसमें क्लिक करो, अनअकैडमी की प्रोफाइल खुल जाएगी। यहां से आप सारी क्लासेस देख सकते हो और फॉलो भी कर लेना मेरे को, ठीक है, ताकि आपको नोटिफिकेशन वगैरह भी आता रहे अनअकैडमी से। यहाँ पे देखिए स्पेशल क्लास, यहाँ पे आप अगर सी ऑल करेंगे स्पेशल क्लास में बच्चे, आपको सारी क्लासेस दिख जाएंगी। तो आज की क्लास भी यहाँ पे आपको डेफिनेटली दिख जाएगी। ये देखो दस अप्रैल, ये देखो टेंथ अप्रैल साढ़े बारह बजे न्यूक्लियाई का ब्रह्मास्त्र होने वाला है। तो चीजें बहुत सिंप्लीफाई मैंने कर रखी हैं। आपके कमेंट्स देख के बड़ा बुरा लगता है, दिल से बुरा लगता है कि सर पीडीएफ नहीं मिल पाया, सर स्पेशल क्लास कहाँ पे होती है, प्रैक्टिस वाला सेशन कहाँ पे होता है। बेटा सब है, एक ही जगह है, लिंक ट्री गौरव गुप्ता, सब है वहां पे। अब तो आगे जाके मैट्रिमोनी भी वहीं पे आ जाएगा ना तुम्हारा, तो टेंशन क्यों लेते हो। चलो शुरू करते हैं nuclear fission and fusion. तो सब कुछ सही चल रहा है ना, क्लास सही चल रही है ना, आवाज क्लैरिटी है एकदम सब कुछ चीजों की, है ना। चलिए तो शुरू करते हैं सेशन, है ना। nuclear fission और फ्यूजन की बात की जाए बेटा, तो सबसे पहले we are going to talk about obviously fission, है ना। फिजन रिएक्शन क्या होता है उसके बारे में बात हम लोग करेंगे। क्वेश्चन साथ साथ में करते जाएंगे ताकि पीवाईक्यू निपटता जाए अपना साथ में। तेरह के तेरह पीवाईक्यू मैं कोशिश करूंगा सारे यहीं पे करा दूं, तुम्हारी टेंशन खत्म फिजन और फ्यूजन की, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। सीधा डीसी पांडे सर वाली क्लास में आ जाना, वो कर लेना, ठीक है। बाकी जो बचे हुए क्वेश्चन है पीवाईक्यू के वो आपको खत्म करने हैं, अगर रेडियो एक्टिविटी पूरा नहीं किया है वो आपको खत्म करना है बेटा। शुरुआत कुछ इस प्रकार से होती है कि ये है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का curve with respect to mass number. इधर मास नंबर है देखिए आप, और इस तरफ क्या है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है। कल भी ये ग्राफ आपको दिखाया गया था।
यहां पे अगर आप देखोगे बेटा तो सबसे ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी आयरन के लिए है, जो कि लगभग 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियॉन होती है। और इसीलिए हम कह रहे थे कि आयरन जो है वो काफी स्टेबल है, स्टेबल है, मोक्ष की प्राप्ति इसको हो चुकी है। लेकिन जो बहुत भारी है, यहां पे अगर आप चले जाओगे ना, हेवी न्यूक्लियस की बात करेंगे तो इनकी बाइंडिंग एनर्जी बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि एकदम वन टू हो गया है, थोड़ा कम है, एट के आसपास ही है, बट कम है। तो ये सब बेचारे अनस्टेबल हैं और ये चाहते हैं कि स्टेबल हो जाएं। अब बेटा ये इतना वजन है ना इनका, इतना मास है ना इनका कि अनस्टेबल हैं। अनस्टेबल से स्टेबल होने के लिए फिजन रिएक्शन होगा इनमें। फिजन मतलब ये टूटेंगे, टूटेंगे और धीरे-धीरे इस तरफ आने की कोशिश करेंगे आयरन की तरफ, ताकि वो स्टेबल हो जाए। तो फिजन का मतलब क्या है? टूट जाना, दो पार्ट में, तीन पार्ट में टूट जाना, उसके बाद स्टेबल होने की कोशिश करना, that is fission. लेकिन फ्यूजन किनका होगा? ये वाले भी तो बेचारे अनस्टेबल हैं यहाँ पे, जो इस तरफ है, आयरन के पीछे हैं, इनका मास कम है, ये भी अनस्टेबल हैं। इनमें होता है बेटा फ्यूजन, तो ये मिलेंगे, जुड़ के एक नया न्यूक्लियस बनाएंगे हैवी मास का, और ये स्टेबल होने की कोशिश करेंगे। तो फ्यूजन इनकी अलग परेशानी है, इनको फ्यूज होना है, इनको कोई चाहिए लाइफ में, और ये ऑलरेडी इतने बड़े हो चुके हैं, इतना ज्यादा मास हो चुका है कि इनको अब टूटना है। तो दोनों केसेस आपको समझ में आ गया। आयरन के पहले वाले क्या करेंगे बेटा? फ्यूजन करेंगे, फ्यूज होके बनाएंगे नया न्यूक्लियस स्टेबल होने के लिए। और ये इतने अनस्टेबल हैं, बड़े हैं, मास ज्यादा है, टूट के नया न्यूक्लियस बनाएंगे अगेन स्टेबल होने के लिए। तो ये भी स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हैं और ये भी स्टेबिलिटी ही ढूंढ रहे हैं। तो दोनों केस में जो प्रोडक्ट बनेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा, चाहे फ्यूजन हो चाहे फिजन हो। तो बेसिक आइडिया आपको लग गया फिजन और फ्यूजन का, है ना। चलिए शुरू करते हैं। सीधा जो ncert में दिया हुआ है फिजन के बारे में वो मैं आपको बताता हूं। देखो, आपने बेटा रेडियो एक्टिव डिके कल पढ़ा है ना, वो स्पॉन्टेनियस होता था। अल्फा निकल रहा है, बीटा निकल रहा है, बीटा माइनस निकल रहा है, रेडियो एक्टिव डिके हो रहा है, हाफ लाइफ निकाल रहे हो, सब स्पॉन्टेनियस था। तो वो तो हमने कर लिया, हाफ लाइफ निकाल लिया, एक्टिविटी निकाल लिया, बीटा डिके में देखा क्या होता है, गामा में देखा है, अल्फा में देखा क्या होता है, वो हो गया, स्पॉन्टेनियस वाला पार्ट खत्म है। यहां पे फिजन जो है ना वो स्पॉन्टेनियस नहीं है। फिजन कराने के लिए कुछ फेंक के मारना पड़ता है। पता है क्या फेंक के मारना पड़ता है? न्यूट्रॉन। तो ये न्यूट्रॉन इंड्यूस्ड होता है फिजन, इसमें अपने आप नहीं होगा ये। इसको चालू करने के लिए आप क्या फेंक के मारेंगे बेटा? न्यूट्रॉन की बम्बार्डमेंट करेंगे। आपने जब न्यूट्रॉन फेंक के मारा तब फिजन रिएक्शन चालू होगा, फिर वही है पेरेंट न्यूक्लियस से कुछ डॉटर न्यूक्लियस बनेगा जो कि ज्यादा स्टेबल होगा। तो कुल मिला के देखो डिके ही है ये भी। आप अल्फा डिके भी पढ़ के आए हो ना, बैलेंस करते थे ना दोनों साइड, ये भी डिके ही है। लेकिन खास बात क्या है, ये स्पॉन्टेनियस नहीं है। वो स्पॉन्टेनियस होता था, ये स्पॉन्टेनियस नहीं है। इसमें न्यूट्रॉन फेंक के मारेंगे आप। एक क्लासिक एग्जांपल देखिए, बढ़िया सा एग्जांपल देखिए, ये वाला। इसी रिएक्शन को पूछा था नीट 2020 में, सेम रिएक्शन उठा के दे दिया था। देखो तो यूरेनियम 235 है आपके पास, बेचारा लाइफ में बहुत परेशान है, स्टेबल होना चाहता है लेकिन अनस्टेबिलिटी से परेशान है, इतना वजन है ना इसका कि अनस्टेबल है। आपने बोला रुको तुमको अभी स्टेबल कर देते हैं, एक न्यूट्रॉन उठाया तुमने, देखो ये न्यूट्रॉन है बेटा, फेंक के मारा इसके ऊपर। जब तुम इस पे न्यूट्रॉन फेंक के मारोगे तो ये एक अनस्टेबल न्यूक्लियाई ही बनेगा, अनस्टेबल पहले रहेगा। यहां पे 236 आ गया, क्यों सर? अरे क्योंकि एक न्यूट्रॉन बढ़ गया ना, न्यूट्रॉन फेंक के मारा ना तुमने। देखो प्रोटॉन नंबर में चेंज नहीं आया भाई, ये 92 का 92 है, प्रोटॉन थोड़ा ना फेंक के मारे हो आप, न्यूट्रॉन फेंक के मारे हो ना, तो ये वन इंक्रीज हो गया 236, highly unstable, this is highly unstable. अब जब ये स्टेबल होना चाहता है ना तो ये निकालेगा चीजें, इधर उधर फेंकेगा चीजें, हाहाकार मच जाएगा बेटा। क्या क्या निकालता है वो देखो आप, बेरियम और क्रिप्टॉन बनाता है ये, और साथ में तीन न्यूट्रॉन अलग, तीन न्यूट्रॉन और निकल जाते हैं इसमें से। तो देखिए आप, ये था अनस्टेबल 23692 यूरेनियम, हाईली अनस्टेबल, इसको बोलेंगे आप पेरेंट न्यूक्लियस। इसने क्या बना लिया स्टेबल होने के लिए, तो ये बेरियम और क्रिप्टॉन में टूट गया और साथ ही साथ तीन न्यूट्रॉन भी निकले। आपको लग रहा होगा ऐसा बेटा कि सर ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मेरे को रिएक्शन रट के जाना पड़ेगा ना, नीट के एग्जाम में मान लो रिएक्शन आ गया सर, पूछ लेगा मेरे से, तो मेरे को रट के जाना पड़ेगा क्या? नहीं रट के जाना है, रट के नहीं जाना है, रिएक्शन नहीं रटना है, कंसेप्ट सीखना है। क्या है सर कंसेप्ट? देखो बैलेंस करके निकल आता है। देखो यहां पे 56 है Z का नंबर प्रोडक्ट में, हाँ यहां पे 36 है, बिल्कुल है सर। जरा जोड़ो तो बेटा, 56 और 36 को जोड़ो तो बेटा कितना आ रहा है, 92 आना चाहिए, और यहां पे देखो 92 ही है। याद है अल्फा डिके में भी बैलेंस करते थे, इधर Z दो निकल गया अल्फा में तो हम Z minus two लिखा करते थे। अरे तो हो गया ना, नीट में रटने की जरूरत नहीं है रिएक्शन, ना ना ना, कितना रिएक्शन रट के जाओगे, ऐसे बहुत सारे रिएक्शंस हैं, कितने रट के जाओगे आप? आपको रटना नहीं, आपको बैलेंस करके निकाल लेना है। अच्छा एक और चीज बताता हूँ, ये देखो ये 144 है, हाँ सर 144 है, ये 89 हो गया, 89 हो गया, और देखो यहाँ पे तीन न्यूट्रॉन है, तो यहाँ पे ए की वैल्यू तीन रहेगी ना बेटा, प्रोटॉन नहीं है, न्यूट्रॉन है यार, वो प्रोटॉन उसमें नहीं है, लेकिन थ्री तो लोगे ना यहाँ से, तीन न्यूट्रॉन तो है ना, टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन में न्यूट्रॉन तो लोगे ना। तो जरा जोड़ के देखो तो 144, 89 और 3, ये 236 आना ही आना है, सवाल ही नहीं उठता कि नहीं आएगा। तो आप बैलेंस करके निकाल सकते हो कि कौन सा एलिमेंट बनेगा। दिल बनाओ एक बार अगर ये बात आपको क्लियर है। दो क्वेश्चन आए हैं पीवाईक्यू में, दोनों धड़ाधड़ आपको कराता हूं अभी के अभी। चलो बताओ जल्दी से, क्लियर है ना एकदम? बैलेंस करके बता दोगे कौन सा एलिमेंट बनने वाला है एकदम, है ना?
2020 वाला क्वेश्चन तो करेंगे, 2020 वाले में तो यही क्वेश्चन आया हुआ है, उसको तो हम करेंगे ही करेंगे। पहले मैं थोड़ा आपको और पुराने क्वेश्चन में लेके चलता हूं बेटा, क्योंकि हमारा तरीका इस बार इतना प्यारा है ना, एकदम किसी टॉपिक के पीछे पड़ जाना है, पूरी उस पे ना हिस्ट्री जियोग्राफी सब निकाल देनी है उसकी कि क्या क्या इस टॉपिक से क्वेश्चन आया है। 1998, तब मैं भी सिर्फ 8 साल का हुआ करता था। अब इससे तुम निकाल लोगे सर की डेट ऑफ बर्थ क्या है, सर कितने साल के हो गए, है ना, कर लो यार पता, क्या फर्क पड़ता है मुझे, कर लो पता, कौन सा तुम मेरी शादी करवा दोगे, शादी ऑलरेडी हो रही है मेरी, है ना, रिश्ता थोड़ा ना ले आओगे मेरे लिए तुम। एनीवेज, यूरेनियम 235 था इनके पास, न्यूट्रॉन फेंक के मारा, ठीक है। एक तो ये बना एलिमेंट एस आर नाइनटी, पूछ रहे हैं दूसरा एलिमेंट कौन सा है, और दूसरा सिर्फ एलिमेंट नहीं पूछ रहे हैं, पूरा बाकी का रिएक्शन पूछ रहे हैं, मतलब बाकी का जो प्रोडक्ट है आपसे वो पूछ रहे हैं बेटा। तो देखिए इसको कैसे टैकल करना है मैं आपको समझाता हूं, है ना। देखो बेटा यहां पे 235 है, है ना, और यहां पे 1 है, तो रिएक्टेंट साइड में जो टोटल न्यूक्लियॉन है वो कितना हो गया, 235 प्लस 1 236। सही बोल रहे हैं क्या सर एकदम, है ना। देखो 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 भाई, तो यहाँ पे 236 हो गया ऊपर, ए की वैल्यू है ना, टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स। तो प्रोडक्ट साइड में भी इतना ही होना चाहिए। प्रोडक्ट साइड में ऑलरेडी कितना है आपके पास, तो 90 है सर मेरे पास, मेरे पास 90 है। अच्छा 236 में से 90 घटाओ तो जरा कितना आता है, 236 में अगर आप 100 घटा देते ना तो 136 आता, 90 घटा, घटा रहे हैं तो 146 आएगा। सोचो सोचो सोचो, जल्दी से सोचो कि यहाँ पे 236 होना चाहिए ए नंबर, यहाँ पे 90 ऑलरेडी है, कितने की कमी है, 146 की कमी है। अगर यहाँ पे कोई और एलिमेंट आ जाए जिसमें 146 हो तो इक्वेशन बैलेंस है बेटा, 146 प्लस 90 इज 236, और इधर भी कितना है 236। अरे लॉजिक क्लियर हुआ, 146 होना चाहिए। मैं पहला ऑप्शन पहले नहीं देखूंगा क्योंकि सही आंसर वही है, तो मैं पहले दूसरा ऑप्शन से उठा रहा हूं। दूसरा ऑप्शन में देख यहाँ पे 145 है ना, और यहाँ पे 3 न्यूट्रॉन, कितना हो गया टोटल 145 प्लस 3 148। गलत आंसर है, नहीं आएगा इससे तो, इससे तो बैलेंस नहीं हो रहा सर। तीसरे सी में देख 142 है और यहाँ पे 3 है, कितना आ रहा है 142 प्लस 3 145, नहीं आ रहा 146। चौथे में भी देख लो 142 है और एक न्यूट्रॉन है, बस एक न्यूट्रॉन, 143 ही हो पा रहा है सर, नहीं आ रहा सर, तो कौन से में आएगा, ए ही तो बच गया। देखते हैं ए में आता है क्या 146, यहाँ पे 143 आया है और यहाँ पे 3 न्यूट्रॉन, ओहो 143 प्लस 3 इज 146, परफेक्ट है sir, A is the correct answer.
तो कोई भी बच्चा इस क्लास में जो बैठा है उसको रिएक्शन रटने की जरूरत, कंप्लीट द सेंटेंस, नहीं है। अगर वो बैलेंस कर लेगा, जो कि उसको आता है, केमिस्ट्री में भी यही कर रहा है बचपन से, तो डेफिनेटली उससे ये क्वेश्चंस हो जाएंगे। बाकी रट वट के नहीं जाना है ना, रट वट के जाओगे ना कई बार चेंज भी हो जाता है। आप, आपको अगर मैं सच्चाई बताऊं तो यहाँ पे देखो एसआर के साथ जो एक you know element given है, रिएक्शन गिवन, इसमें 94 था। अब तुम ये रट के जाओगे एसआर के ऊपर 94, और जो क्वेश्चन में आया है वहां पे था 90, तुम बोलोगे सर ये क्या हो गया हमारे साथ, तो रट के जाना ही नहीं है। हाँ, बोर्ड्स का पेपर होगा तो रट के जाना पड़ेगा, वो बोलेंगे कि एक दो एग्जाम्पल हमको लिख के दिखाओ, तो उसमें लिख के देना पड़ेगा, यहाँ थोड़ी ना ये सब करना है, ठीक है। अब देखो 23 नंबर क्वेश्चन, ये बेटा 2020 में आया, तो 1998 के बाद सीधा 2020, सेम टॉपिक रिपीट हुआ है 1998 के बाद सीधा 2020 में। इसमें बोला यूरेनियम 235 है, बम्बार्डेड विथ अ न्यूट्रॉन, एक न्यूट्रॉन फिर से इसमें फेंक के मारा, तो बेटा कितना हो गया बताओ तो 235 तो यूरेनियम का हो गया ए नंबर, एक न्यूट्रॉन से हो गया 236। ये रिएक्शन सेम आपने पढ़ाया अभी, है ना। तो बोलता है इससे बनता है क्रिप्टॉन 89, तो दूसरा एलिमेंट क्या बनेगा, और साथ ही साथ ये बता रहा है कि 3 न्यूट्रॉन भी है बेटा, 3 न्यूट्रॉन भी बन रहे हैं बोल रहा है वो। तो सोच 89 तो आ गया क्रिप्टॉन से, प्लस 3 आ गया न्यूट्रॉन से, कितना आ गया पता है, 89 प्लस 3 हो गया आपका 92, है ना। 89 क्रिप्टॉन से आ गया, 3 न्यूट्रॉन से आ गया, 92 आ गया। आना कितना चाहिए था, 235 प्लस एक और न्यूट्रॉन यानी कि 236। कितने की कमी है पता है, कमी है 236 माइनस 92 की, जो कि आएगा करीब 144। 144 की कमी है। अब देख लो 144 कौन से ऑप्शन में है, डी में है, बेरियम बनता है 144 56। बैलेंस करना था, दो क्वेश्चन मैंने फिजन रिएक्शन में शुरू में ही आते हुए करा दिए, टॉपिक डन एंड डस्टेड हो चुका है। मतलब अभी शुरुआत हुई है फिजन की, है ना, ऐसा नहीं है कि खत्म हो गया, शुरुआत हुई है। जल्दी से एक बार दिल बना दो, आगे बढ़ने के लिए हम लोग तैयार हैं क्या? D is the correct answer. कितने क्वेश्चन आ चुके हैं इस टॉपिक से? दो। आगे आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। मैं तो आपको हर वैरायटी के लिए तैयार करना चाहता हूं, दैट्स इट, और कुछ नहीं चाहिए मेरे को। अब आगे बढ़ते हैं बेटा। सर इससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी आ सकते हैं क्या? तो अगर आप पीवाईक्यू देखोगे ना तो कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी हैं। तो देखो मैं थ्योरी आपका एक बार टारगेट करके देता हूं आपको कि क्या-क्या आपसे पूछ सकते हैं। देखो बेटा, जब एक फिजन होता है, है ना, यूरेनियम टाइप का जो न्यूक्लियस है, जनरली हम लोग फिजन उसी में करते हैं, कराते हैं, उसी को हम यूज करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में। फिजन करा दिया, उससे एनर्जी निकल गई, एनर्जी से पावर प्लांट चल रहा है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, ये सब। तो कितनी एनर्जी निकलती है ये भी पता होना चाहिए, कितनी एनर्जी निकलती है। अगर आप यूरेनियम टाइप न्यूक्लियस का एक फिजन कराते हैं, मतलब उसके एक एटम का फिजन होता है ना बेटा, तो लगभग 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतनी एनर्जी निकलती है।
कितनी कितनी कितनी? 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सर अगर यही जूल में बोला जाए तो जूल में कैसे कन्वर्ट करोगे सर? मैं बताता हूं, देखो जूल का कन्वर्जन सुनना, ठीक है। आपने कभी इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल का कन्वर्जन सुना? मान लो मैं कह दूं 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी है, जूल में कन्वर्ट कर पाओगे? सिंपल है, 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है ना, बस ई की वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो, जूल में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब ई की वैल्यू कितनी होती है सर? बेटा 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन होती है ना, बस उससे मल्टीप्लाई कर दो, जूल में कन्वर्जन है आपका रखा हुआ है आपके सामने। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल में जाने के लिए इस ई की वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो। तो हमारा तो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, है ना। देखो तो 200 इसको जब आप जूल में कन्वर्ट करेंगे तो पहले मेगा को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले तो। अब सोचो मेगा का मतलब क्या होता है, 10 की पावर 6। तो 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब क्या? मतलब हुआ सर 10 की पावर 6 इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट, समझे ना? मेगा मतलब 10 की पावर 6। अच्छा अब इसको जूल में ले आते हैं, तो जूल में कन्वर्ट करने के लिए ये तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का नंबर हो गया, इनटू क्या करेंगे बेटा 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन। तो कई किताबों में ऐसा लिखा होता है कि जब आप मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल में जा रहे हैं, मेगा से जूल में, तो आप मल्टीप्लाई करिए 1.6 10 की पावर माइनस थर्टीन। ये क्या है सर, 13 कहां से आ गया सर? तो बेटा 10 की पावर माइनस नाइनटीन ये वाला और 10 की पावर 6 मेगा से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जाने वाला। तो सोच 19 माइनस 6 करेगा कितना आएगा, 13, तो इसीलिए माइनस थर्टीन लिखा है, डायरेक्ट कन्वर्जन हो गया। मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल का डायरेक्ट कन्वर्जन हो गया। लिख लो, अगर आपको एनर्जी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिवन है और अगर आप इससे जूल में जाना चाहते हैं, किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे? आप मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मान लो आपको एनर्जी दी हुई है 200, तो आप करेंगे 200 मल्टीप्लाइड बाय कितना, 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन नहीं बल्कि 13। समझ में आ गया ना, 13 क्यों कर रहे हैं? मेगा की वजह से एक 10 की पावर 6 भी एक्स्ट्रा है, तो होना तो 10 की पावर माइनस नाइनटीन होना चाहिए था, बट वो 10 पावर 6 जो है ना मेगा वाला, वो उसको 13 बना देता है। क्लियर बेटा? दिल बनाओ एक बार जल्दी से। तो each fusion reaction, sorry fission reaction will give you how much energy? इतनी एनर्जी, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अच्छा सोच, अगर मैं कहता हूं बेटा, ध्यान से सुनना ठीक है, अगर मैं कहता हूं कि ठीक है तुम्हारा एक फिजन इतनी एनर्जी दे रहा है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रहा है, ठीक है, मेरे को एक पावर प्लांट लगाना है। पावर प्लांट समझते हैं आप, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है, है ना। अब ये न्यूक्लियर पावर प्लांट कैसे काम करता है? आप nuclear fusion कराते हो, उससे हीट निकलती है ढेर सारी, उस हीट से पानी को स्टीम में कन्वर्ट कर देते हैं, स्टीम को टरबाइन में एक्सपैंड करा देते हैं, टरबाइन घूमने लग जाता है, उससे जनरेटर घुमा देते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो आपसे क्या पूछा गया कि मान ले बेटा मेरे को एक पावर प्लांट लगाना है जिसका पावर है लेट से 10 किलोवाट, 10 किलोवाट का पावर निकालना है मेरे को उसमें से। तो पूछ रहा है बताओ कितना फिजन चाहिए पर सेकेंड। क्या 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 क्या, कितना फिजन चाहिए पर second, number of fissions required, कितने फिजन चाहिए हर सेकेंड, कितना फिजन मेरे को कराना पड़ेगा। कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है देख, पावर दे दिया, पूछा है कितना फिजन चाहिए। अब मैं एक चीज बताऊं, एक सिमिलर टॉपिक होता है डुअल नेचर में, पता नहीं कितने लोगों ने पढ़ा है आज से पहले। डुअल नेचर में लाइट की पावर दे देते हैं, टोटल पावर, और एक फोटोन की एनर्जी दे देते हैं, सिंगल फोटोन की एनर्जी दे देते हैं। और पता है क्या पूछते हैं, बताओ number of photons per second कितना होगा। 2021 में इससे सवाल भी आया था। मैं रिलेट करके पढ़ाना चाहता हूं, देखो डायरेक्ट फॉर्मूला बताऊंगा दोनों केस में। क्या क्या क्या, यहां पे निकालते हैं number of photons per second, कितने फोटॉन्स पर सेकेंड गिर रहे हैं। फॉर्मूला होता है total power upon energy of one photon. और यहां पे number of fission per second same formula होता है, number of fission per second कितना टोटल पावर है, पावर प्लांट की पावर कितनी चाहिए आपको, upon energy of one fission reaction. Sir इससे कैसे आएगा, एक बार थोड़ा समझा भी देते आप, फॉर्मूला तो हम याद कर लेंगे बट आएगा कैसे, देखो मैं बताता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना। मान लो आपको पावर चाहिए, टोटल पावर चाहिए, ठीक है, टोटल, तो कैसे मिलेगा आपको, ये मिलेगा टोटल एनर्जी अपॉन टाइम करके, सही है क्या बेटा, टोटल एनर्जी अपॉन टाइम करके। अब ध्यान से सुनना, आपके पास एनर्जी सिर्फ एक फिजन रिएक्शन का है, एक फिजन होगा तो 200 मिलेगा, एक फिजन का है बस। टोटल एनर्जी के लिए किससे मल्टीप्लाई करोगे, ये एक फिजन का है तो टोटल एनर्जी कैसे आएगी, टोटल नंबर ऑफ फिजन से मल्टीप्लाई करोगे, है ना बेटा। तो ये टोटल एनर्जी बन गई, ऊपर वाला हो गया ईटी बन गया ईटी, लेकिन मेरे को इसको पावर बनाना है तो फिजन रिएक्शन भी मैं पर सेकेंड लूंगा। तो जब मैं पर सेकेंड लूंगा तो देख क्या होगा, एक की energy into number of fission, total energy बन गई। तो ये टोटल एनर्जी हो गया, नीचे टाइम आ गया देख, क्योंकि मैंने पर सेकेंड निकाला है, तो अगर टाइम भी आ गया तो ये पावर ही तो बन जाएगा। तो यही रिलेशन तो लिखा है मैंने, तो यही रिलेशन तो लिखा है मैंने, energy of one fission into number of reaction per second बराबर पावर, यही तो लिखा है। तो number of reaction per second बराबर power upon energy of one fission. रट लो, मैं तो कहता हूं, समझा दिया मैंने आपको, मैंने आपको देखो यूनिट वाइज समझा दिया। एक की एनर्जी लो इनटू टोटल नंबर ऑफ कितने फिजन हो रहे हैं पर सेकंड, वो ले लो, पावर मिल जाएगा। कैसे, एक की energy into number of fission, total energy हो गई, अपॉन टाइम पावर हो गया, total energy upon time is power.
पावरफुल एक्सप्लेनेशन है बेटा। और number of photons per second में भी सेम फॉर्मूला चिपकाना है। वहां पे ना लाइट की एनर्जी दे देते हैं, लाइट का पावर दे देते हैं और एक फोटॉन की एनर्जी दे देते हैं, सेम फॉर्मूला लगता है, पावर अपॉन एनर्जी। एक क्वेश्चन अगर हो जाए तो मजा आ जाएगा क्या? हाँ बताओ तो, आ जाएगा ना मजा? चलो एक क्वेश्चन करते हैं। बस एक चीज याद रखना, ठीक है, ये जो तुम number of photon per second लिख रहे हो ना, इसमें पावर बेटे वॉट में होना चाहिए और energy of one fission joule में होना चाहिए। अरे बेटा तभी तो आएगा सही आंसर। ऊपर वॉट है, वॉट मतलब जूल पर सेकेंड, नीचे जूल है, तब तो जूल और जूल कैंसिल होंगे और पर सेकेंड में आंसर आएगा कितने number of photon per second है। तो यूनिट का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो जहां कहीं भी आप ये फॉर्मूला लिखेंगे कि number of fission per second होता है पावर अपॉन एनर्जी, वहां पे आप लिखेंगे इस बात को कि पावर what में, एनर्जी जूल में। अभी एक क्वेश्चन कराता हूं, मजा आ जाएगा एकदम जबरदस्त तरीके से। देखो क्या क्वेश्चन पूछा आपसे एक बार, मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर कुछ 53 के आसपास था। हाँ ये वाला, ये वाला देखो, ठीक है, देखो क्या कहता है। उन्नीस सौ तिरानवे, 1993, हम थे सिर्फ 3 साल के, गोद में रहे होंगे तब ये क्वेश्चन आ चुका था, तुम तो पैदा भी नहीं हुए थे। Energy released in the fission of single uranium nucleus is 200 mega electron volt. मुझे भी पता है, ncert माता ने मुझे भी बता रखा है कि 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी निकलती है, पता था मुझे। नहीं भी देते हैं एग्जामिनर अंकल तो मैं बता देता, बट कोई बात नहीं, दे दिया, अच्छा एग्जामिनर है। कहता है फिजन रेट बताओ, मतलब हर सेकंड कितना फिजन होना चाहिए so that power level 5 watt का अचीव किया जा सके। 5 वॉट का पावर चाहिए बेटा इनको। तो बोल रहे हैं बताओ कितना फिजन रिएक्शन पर सेकंड होना चाहिए। ये पहला ऑप्शन, ये दूसरा ऑप्शन, ये तीसरा ऑप्शन, ये चौथा ऑप्शन। दुनिया जहान अलग अलग तरीके से सॉल्व करेगा। गौरव सर के बच्चे फॉर्मूला लगाएंगे सीधा। क्या फॉर्मूला बताया सर ने भाई? बहुत सिंपल सा फॉर्मूला सर ने बताया बेटा, ये फॉर्मूला है, आपको निकालना है ना कितने number of reaction per second हो रहे हैं। पावर लिखो टोटल कितना पावर चाहिए, अपॉन लिखो एनर्जी ऑफ वन फिजन। अब देखो टोटल पावर बेटा 5 वॉट है, यूनिट सही है, ऊपर वॉट होना चाहिए, नीचे जूल होना चाहिए। टोटल पावर 5 वॉट है, एक फिजन रिएक्शन की एनर्जी 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। लेकिन सर आपने बोला था नीचे जूल में रखना है, आपने खुद ही बोला था सर यहां पे जूल में रखना पड़ेगा, तो तभी तो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल का कन्वर्जन पहले ही पढ़ा चुका हूं। क्या कन्वर्जन है भाई? सर कन्वर्जन ये पढ़ाया आपने 1.6 इंटू टेन की पावर कितना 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 बोलो, माइनस नाइनटीन मत बोल देना बेटा, बहुत बड़ा कांड हो जाएगा, माइनस थर्टीन, क्योंकि मेगा की वजह से 10 की पावर 6 उसमें ऑलरेडी मल्टीप्लाइड है, तो 19 का 13 बन चुका है। अब बस इसको सॉल्व कर देना है आपको, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, मुझे आंसर बता दीजिए बेटा कितना आ रहा है आपका, ठीक है। तो देखो भाई आ, ये फाइव हो गया, ये नीचे टू इंटू वन पॉइंट सिक्स हो गया, है ना। अब तुम जैसे भी सॉल्व करना चाहो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है बेटा, the way you are trying to solve this, है ना। मैं तो आपको बस इतना बता दूं कि आंसर बहुत जल्दी से आपका आ जाना चाहिए। एक बार आंसर बताओ कितना आ रहा है। <clears throat> Tell me what is the answer you are getting. ऊपर फाइव वॉट, नीचे ये मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यहाँ पे आपका कन्वर्जन फैक्टर आ गया, है ना। तो Himani is saying sir three point two ten की पावर माइनस इलेवन आ रहा है। अच्छा ऑप्शन दिखाऊं? थ्री पॉइंट टू तो है ही नहीं बेटा ऑप्शन में, ना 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 ना, हाँ हाँ। ऑप्शन में है one point five six into ten की पावर इलेवन, ठीक है। वन पॉइंट फाइव सिक्स टेन की पावर माइनस सेवनटीन भी है, वन पॉइंट फाइव सिक्स ही है मेनली तो, है ना। तो आप देखो कुछ गलती तो नहीं कर रहे हो, एक बार जल्दी से चेक करो तो बेटा, कोई गलती तो नहीं हो रही है आप लोगों से। बेटा एक बात बताओ, जल्दी से एक बात बताओ तुम मेरे को ना, देखो कैसे सॉल्व होता है फटाफट से। कहाँ गया, ये रहा। मैं तरीका बताता हूँ, देखो यहाँ पे दो जीरो एक्स्ट्रा है, दो जीरो है, टेन की पावर टू है वो, हाँ। ये टेन की पावर टू जब इसके पास जाएगा तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा टेन की पावर माइनस इलेवन, है ना, टेन की power minus thirteen into ten की पावर टू, तो टेन की पावर माइनस इलेवन बन गया। अब आपके पास क्या बच रहा है, five upon two into one point six, यही तो बच रहा है, इसी को तो सॉल्व करना है। फाइव बाई टू ही कर लोगे ना तो टू पॉइंट फाइव आएगा, फाइव बाई टू ही टू पॉइंट फाइव आएगा, और फिर बचेगा two point five upon one point six, ये टेन के पावर माइनस इलेवन ऊपर बन जाएगा टेन की पावर इलेवन। ये मेरे ख्याल से वन पॉइंट फाइव के आसपास आना चाहिए, one point six into one point five के आसपास करोगे तो टू पॉइंट फाइव आना चाहिए, है ना। तो इसको आपने सॉल्व कर लिया, ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, है ना बेटा। तो आपका आंसर आना चाहिए वन पॉइंट फाइव इंटू ten की पावर इलेवन। थोड़ा बहुत कैलकुलेशन मिस्टेक हिमानी ने किया था, बाकी लोगों का मेरे ख्याल से आंसर सही आया है, बी इज द आंसर. अब बताओ कोई बड़ी चीज़ है फिजन, बताओ, हैं कोई बड़ी चीज़ है, कुछ रखा है इसमें? कुछ नहीं रखा, सर ने एकदम सिंप्लीफाई कर दिया। तो इसमें तीन वैरायटी के क्वेश्चन आते हैं। पहली वैरायटी डन एंड डस्टेड है, ठीक है बेटा। एक और वैरायटी कराता हूं आपको, आओ। अच्छा एक बार ये वाला क्वेश्चन देखना जरा, मेरे ख्याल से तुमको याद होगा, energy equivalent of point five gram of substance निकलवाया था, याद है कि एनर्जी इक्विवेलेंट कितना होगा 0.5 ग्राम सब्सटेंस का, तो कैसे निकाला था? ई बराबर एम सी स्क्वायर किया था क्या बेटा, है ना। तो एनर्जी बराबर मास, मास को रख दिया केजी में, इंटू सी स्क्वायर कर दिया, C is speed of light, आ गया था अपना एनर्जी, राइट। अच्छा एक बार इन्होंने क्या किया ना, एक बार क्वेश्चन ये आया, देखो Power obtained in a reactor using U235, uranium 235 का यूज कर रहे हैं और पावर है 1000 किलोवाट। कितना है बेटा? 1000 किलोवाट। 1000 किलोवाट का मतलब है 1000 इंटू 1000 what. Kilo के लिए 1000 करोगे ना मल्टीप्लाई, तो ये एक्चुअली 10 की पावर 6 वॉट है। पता है ये नहीं पूछ रहा आपसे कि कितना फिजन रिएक्शन पर सेकंड होगा, उसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला तुम्हारे पास कि अगर नंबर ऑफ फिजन रिएक्शन पूछ ले गलती से पर सेकंड, तो तुम सीधा पावर अपॉन एनर्जी करोगे, पावर what में रखोगे, एनर्जी जूल में रखोगे, खड़ाक करके आंसर आएगा। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा, बोलता है मास डिके पर आवर कितना होना चाहिए। अच्छा ये मास डिके थोड़ा वो याद आ रहा है, delta M, difference of mass, decay of mass, mass defect, ये वही चीज है। मास डिके बोल लो, मास डिफेक्ट बोल लो, डिफरेंस इन मास बोल लो, प्रोडक्ट और रिएक्टेंट के बीच का याद है ना, प्रोडक्ट का निकालते थे मास, फिर रिएक्टेंट का निकालते थे, सब्ट्रैक्ट करते थे, हम कहते थे देखो भैया मास डिफेक्ट है। तो ये मास डिफेक्ट या फिर मास डिके पूछ रहा है पर आवर में। अब आप सोचो कैसे इसको सॉल्व करना चाहिए। एनर्जी गिवन है और आपसे मास डिफेक्ट पूछ रहा है, कैसे करोगे भाई? अरे सर ये तो और ज्यादा आसान लग रहा है सर, एनर्जी दे के मेरे से मास डिफेक्ट ही तो पूछ रहा है। देखो क्या करेंगे ना, हम लोग लगाएंगे ये वाला फॉर्मूला, एनर्जी बराबर, देखो बेटा तुमको अगर नहीं क्लिक किया तो मैं क्लिक करवा देता हूं, एनर्जी बराबर डेल्टा एम इंटू सी का स्क्वायर। अच्छा आप बोलेंगे सर यहाँ पे एएमयू वाला फॉर्मूला लगाएं क्या? आपने एक फॉर्मूला पढ़ाया था ना सर, एनर्जी बराबर 931.5 इंटू डेल्टा एम एएमयू में रखना होता था। नहीं बेटा, एएमयू वाले में क्यों मत जाओ, क्यों मत जाओ मैं बता रहा हूं मैं, क्योंकि आपको पावर वगैरह जो गिवन है ना वो वॉट में गिवन है, और जो मास है ना वो ग्राम में, मिलीग्राम में पूछ रहा है, एएमयू में पूछ भी नहीं रहा है वो। आप यूनिट देखो ना एक बार, आप समझ जाओगे बेटा, यूनिट देखो, सब सब पता चलता है, कॉमन सेंस है। माइक्रोग्राम में पूछा है, अब एएमयू वाला तो नहीं लगाएंगे हम लोग, है ना, ना ना ना। अब आइए आपको सिखाता हूं इसका आंसर कैसे निकाला जाएगा। देखिए बेटा, थोड़ा सा ना एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। एनर्जी बराबर delta M into C square होता है, मेरे को बेटा यही तो निकालना है, डीएम या डेल्टा एम ही तो निकालना है ना। देखो मैं ऐसे इसको लिख रहा हूं, ठीक है, एकदम सिंपल तरीके से समझा रहा हूं। ऐसा क्वेश्चन दोबारा क्योंकि आ सकता है आपकी लाइफ में आपके सामने, एकदम बेसिक से समझो इसको, एकदम बेसिक से। पहला स्टेप, चुपचाप Einstein's photo electric equation, photo electric equation कह रहा हूं, मास एनर्जी इक्विवेलेंस इक्वेशन लिख लो। ई बराबर एम सी स्क्वायर लिख लिया सर। क्या वही मास ही निकालना है क्या? एक्चुअली निकालना है कितना मास डिके हुआ। अब डेल्टा एम तो दिख नहीं रहा है यहाँ पे तुमको, है ना, कहाँ दिख रहा है delta M? Decay mass delta M नहीं दिख रहा। एक बार के लिए एम को क्या लिख सकते हो पता है? ई बरा ई अपॉन सी स्क्वायर। ये एक वैरायटी है, सीखो कैसे इसको करते हैं सॉल्व, ठीक है। एम को लिख लो ई बरा ई अपॉन सी स्क्वायर।
अच्छा, एनर्जी नहीं पावर गिवन है, और मास भी नहीं बल्कि मास रेट पूछ रहा है, मास अपॉन टाइम पूछ रहा है। अरे देखो ना, मास अपॉन टाइम पूछ रहा है बेटा कि कितने रेट से हो रहा है वो, mass decay per hour per unit time है वो। तो बेटा क्या एडजस्टमेंट करना है, सुनो, एडजस्टमेंट ये करना है, दोनों तरफ टाइम से या तो डिवाइड कर दो या फिर दोनों तरफ टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो। सोचो मास को अगर डिफरेंशिएट करोगे टाइम से तो क्या आएगा पता है, D M by D T. ओ यही तो है मास फ्लो रेट, यही तो है मास अपॉन टाइम, गजब। अच्छा सी स्क्वायर तो कांस्टेंट है, स्पीड ऑफ लाइट, उसका थोड़ी ना कुछ डिफरेंशिएशन होगा, वो तो नमूना बाहर आ जाएगा, वन अपॉन सी स्क्वायर बाहर आ गया। और एनर्जी का differentiation with respect to time, अरे sir D by D T, हाँ यही तो पावर है, और पावर मेरे को गिवन है। अरे रे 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 बाप रे, सिंप्लीफिकेशन का बेटा नेक्स्ट लेवल नहीं हो गया क्या? नेक्स्ट लेवल नहीं हो गया क्या एकदम सिंप्लीफिकेशन का? बेटा प्लस की क्लास कल से शो करेगी, ठीक है, नया प्लानर के साथ नया बैच मंडे से लॉन्च हो रहा है प्लस का। आज वैसे भी उसमें एक उड़ान बैच की पुरानी क्लास दिख रही थी तो वो नहीं होगी, कल से नया प्लानर नया बैच लॉन्च होगा। और नया प्लानर आपको कल मैंने रफली बताया था प्लस के बच्चों को, कल उसका एक प्रॉपर लॉन्च भी आएगा एकदम तरीके से, कब कब टेस्ट होगा, कब कब आपके क्या क्या टॉपिक्स होंगे, everything will be in detail. ये समझ में आया ये वाला इक्वेशन बच्चों सभी को, D M by D T one upon C square D by D T. अब देख सॉल्व कैसे होगा, अब देख मेरे को निकालना है बेटा मास फ्लो रेट, इसकी यूनिट ऐसा यूनिट रहेगी केजी पर सेकेंड रहेगी, है ना। तो इसका आंसर आएगा वन अपॉन सी का स्क्वायर, सी का स्क्वायर कितना होगा, थ्री इंटू टेन की पावर एट का स्क्वायर। और एनर्जी अपॉन टाइम, ये क्या है, energy upon time, power, power कितना है थाउजेंड किलो वाट, तो एक्चुअली वो टेन की पावर सिक्स वॉट हो गया। यहां से आप निकाल लेंगे D M by D T. But पता है D M by D T की यूनिट क्या है, मैं आपको बताता हूं। इसकी यूनिट है बेटा केजी पर सेकेंड। अच्छा आपसे पर सेकेंड पूछा है कि पर आवर पूछा है, बताओ तो। आपसे पूछा पर आवर, देखो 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 देखो, थोड़ा सा घुमा दिया लास्ट में क्वेश्चन को ना। आपसे बोल रहा है नहीं मास डीके पर आवर बताओ, पर सेकेंड निकालना तो तुम सीख गए। ये देखो ये पर सेकेंड का आंसर आ गया। एक सेकेंड में इतना जरूरत पड़ा तो एक घंटे में ज्यादा जरूरत पड़ेगा मास का, तो एक घंटे में कितने सेकेंड्स होते हैं, छत्तीस सौ, तो मल्टीप्लाइड बाय छत्तीस सौ भी करना पड़ेगा आपको। अब बस इसको सॉल्व कर लोगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा। मैं पूरा सॉल्व करके भी दिखाऊंगा, टेंशन मत लेना। पहले बताओ यहां तक क्लियर हुआ है क्या, एक बार जल्दी से ना रिपीट कर देता हूं, वरना क्या होता है ना कई बार जो लंबा क्वेश्चन हो जाता है थोड़ा समझाने को ज्यादा होता है, वहां पे आप परेशान हो जाते हो। याद रखो सर समझा रहे हैं तो टाइम ले रहे हैं, बाकी कुछ है नहीं इसमें, दम नहीं है। आज के बाद मास पूछ ले आपसे, मास पर यूनिट टाइम पूछ ले और पावर गिवन है, डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगाओ। इसको मैंने कैसे याद किया था मैं आपको बताता हूं। मैंने ऐसे याद किया था कि mass flow rate M dot यानी कि mass per second, KG per second is given by power upon C square. तुम कर सकते हो ऐसे याद। तो आज के बाद बेटा देखो बेटा, this is all about doing all the varieties, learning them, और जब एग्जाम होगा सॉल्विंग देम, सिंपल है। तो मास फ्लो रेट यानी कि M dot mass upon time is one upon C square into power, खत्म। फिर आप सीधा इसको अपने फॉर्मूला नोट्स में इंक्लूड कर देंगे, यहां से आप डायरेक्ट सॉल्व करते जाएंगे। समझ में आ रही है बात? यस। चलो अब सॉल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखो सॉल्व करके देखो क्या आ रहा है आंसर। तो क्या था, वन अपॉन सी स्क्वायर ना, तो थ्री इंटू टेन की पावर एट का whole square, one upon C square हो गया। ऊपर पावर बेटा, पावर पावर कितना है सर, टेन की पावर सिक्स है, ये आ जाएगा आपका D M by D T. लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, ये पर सेकेंड आएगा कि हर सेकेंड कितना निकालना है मास, लेकिन मेरे को क्या चाहिए, पर आवर चाहिए। एक सेकंड में इतना चाहिए तो एक घंटे में तो और ज्यादा चाहिए होगा ना, तो एक घंटे में छत्तीस सौ से आप मल्टीप्लाई कर दो। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो स्क्वायर करोगे जब आप नीचे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, टेन की पावर सिक्सटीन, सही है, स्क्वायर कर दिया, ये टेन की पावर सिक्स रह गया, ये हो गया आपका छत्तीस सौ, ठीक है सर। अब देख बेटा ये नाइन है, ये थर्टी सिक्स है, नाइन फोर जा तो ये चार सौ बन जाएगा। सही है, सही है, सही है, यहां तक सब कुछ सही चल रहा है बेटा, बहुत बढ़िया सर। अब देखो ऊपर चार सौ है, इंटू टेन की पावर सिक्स है, नीचे है टेन की पावर सिक्सटीन, ये ऊपर लेके जाओ तो टेन की पावर माइनस सिक्सटीन बनेगा, है ना। अच्छा अब देखोगे तो चार सौ इंटू टेन की पावर माइनस टेन बन जाएगा ये। ये है आपका केजी पर आवर में, ये है आपका किसमें, केजी पर आवर में आ गया आपका आंसर। आपसे लास्ट का जो आंसर दिया है, देखो कितना घुमाया है, जगह जगह पे घुमाया है, लास्ट में कह रहा है मेरे को आंसर चाहिए माइक्रोग्राम में। तुमने सारा मेहनत किया, तुमने सब सही निकाल लिया, लेकिन आंसर आया है केजी में, केजी पर आवर में, कह रहा है माइक्रोग्राम ग्राम में बताओ। कन्वर्जन, कन्वर्जन is needed, थोड़ा सा घुमा दिया क्वेश्चन को, है ना। अब देखो माइक्रोग्राम में कैसे कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले तो बेटा 400 इंटू टेन की पावर माइनस टेन के जी को ग्राम में कैसे कन्वर्ट करोगे। एक केजी में कितना ग्राम होता है, हजार, तो इंटू टेन की पावर थ्री कर दें, ये ग्राम में कन्वर्ट हो गया। तो ग्राम में आपका आंसर आएगा फोर हंड्रेड टेन की पावर माइनस सेवन, ये ग्राम है बेटा। लेकिन ग्राम में भी खुश नहीं है एग्जामिनर, कह रहा माइक्रोग्राम में दो। तो माइक्रो में जाने के लिए, micro is a smaller unit ना, माइक्रो का मतलब होता है टेन की पावर सिक्स, मतलब वैसे माइनस सिक्स होगा अगर आप माइक्रो से ग्राम में जाएंगे, ग्राम से माइक्रो में जाएंगे, छोटी यूनिट में जाते हैं तो आप मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पावर सिक्स के साथ।
अब आपका आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे ना तो टेन के पावर माइनस वन बनेगा, ये सेवन सिक्स माइनस वन बन गया, चार सौ इंटू टेन के power minus one, answer is forty microgram. Question में फिजिक्स के हिसाब से ज्यादा दम नहीं है वैसे, लेकिन आपका दमखम निकालने के लिए पूरी तैयारी करके रखा है एग्जामिनर। ये तो एक तो आवर वाला पॉइंट हो गया, वरना तो बच्चे को ये फॉर्मूला डायरेक्ट याद हो जाएगा कि अगर मेरे को मास डिके का रेट चाहिए, कितना डिके हुआ, तो one upon C square into power करना है। क्वेश्चन वहीं पे खत्म था। अगर ये भाई साहब चीजों को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट नहीं करते यूनिट वाइज, समझ रहे हो ना, यहाँ पे तुम सीधा पावर डालते अपॉन सी स्क्वायर करते, आंसर था बेटा, आंसर आता केजी पर सेकेंड में। अब इन्होंने कॉम्प्लिकेट करने के लिए सिर्फ इतना काम किया है कि केजी नहीं चाहिए उनको, उनको चाहिए माइक्रोग्राम, और पर सेकेंड नहीं चाहिए, उनको चाहिए आवर। तो आवर के लिए इंटू थर्टी सिक्स हंड्रेड करना पड़ा, और केजी को पहले ग्राम में फिर माइक्रोग्राम में कन्वर्ट करना पड़ा। बाकी आप अगर ओवरऑल देखोगे ज़्यादा कुछ है नहीं इस सवाल में, है ना। परेशान तो नहीं हुए बेटा? परेशान मत होना यार, एक वैरायटी की तरह लो, एक कंसेप्ट की तरह लो, खत्म करो और बोलो इस क्वेश्चन को दोबारा दिख मत जाइयो। दिख गया ना खत्म कर देंगे एक बार में। चलो बेटा लिखो जो भी लिखना। अगर डॉक्टर बनने का प्रोसेस पेनलेस होता तो गली गली में नुक्कड़ नुक्कड़ में डॉक्टर पाए जाते, समझ रहे हो ना। तुमको गली गली में नुक्कड़ नुक्कड़ में दवाई की दुकान मिल जाएगी, फार्मासिस्ट मिल जाएगा, तुमको लैब असिस्टेंट मिल जाएगा, लैब टेक्नीशियन मिल जाएगा, पैथोलॉजी की दुकान मिल जाएगी। लेकिन बहुत चलने के बाद एक रेप्यूटेड डॉक्टर का क्लिनिक दिखाई देता है। तो ऐसा क्यों है? वहीं पे दस लोग दवाई की दुकान खोल के बैठे क्यों हैं बेटा? क्योंकि उनको फार्मेसी की डिग्री लेने के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ा। वहीं पे दस पैथोलॉजी की दुकानें चल रही हैं, सबके पास लाइसेंस है, क्यों? क्योंकि उनको उसमें भी ज्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा। लेकिन डॉक्टर उस एरिया में कोई एक है जो फेमस होके बैठा है, जो सबका इलाज कर रहा है, सबकी जान बचा रहा है। क्यों? पेन उसने लिया, उसने बोला कि मुझे कुछ अच्छा करना है लाइफ में, करूंगा मैं, भले थोड़ा सा पेन होगा बट मैं वो पेन लूंगा। आप अगर वो पेन लेने के लिए तैयार हैं ना, तो आप भी उसी तरीके से पूरे एरिया में राजा बन के आराम से बैठे होंगे और आप लोगों की जिंदगी बचा रहे होंगे। तो ये समझना जरूरी है भाई प्रोसेस को कि आसान होता तो सब बन जाते ना, तो थोड़ा तो कष्ट होगा, है ना यार। अब वॉर से गुजरोगे थोड़े कट्स एंड क्रीजेस तो लगेंगे भाई, थोड़ा पसीना तो आएगा, थोड़ा बहुत खून भी आ सकता है हल्का फुल्का, समझ रहे हो ना। तो ये वॉर है बेटा, आप बैटल फील्ड में हैं, तैयार रहिए, डरिए मत, मैं सब कुछ समझाने को तैयार हूँ। मैंने इतनी बड़ी जिम्मेदारी ली है कि मैं पढ़ाऊंगा भी और सारे पीवाईक्यू कराऊंगा उसी टॉपिक के। तो nuclear fission fusion हो रहा है, मैं धीरे धीरे सारे पीवाईक्यू आपको करा रहा हूँ धीरे धीरे।
इससे बेटर कुछ नहीं मिल सकता तुमको। इतना स्पून फीडिंग नहीं मिलेगा, इतना हाथ पकड़ के कोई नहीं लेके जाएगा मेडिकल कॉलेज तक। मैं आपको ये प्रॉमिस कर रहा हूं लेके जाऊंगा, और अगले तीन महीने रोज ये चीज आपके साथ होने वाली है। यहाँ पे थ्योरी प्लस आपका पीवाईक्यू, और वहां पे जाके फिर अच्छी सी स्टैंडर्ड सी किताब। और क्या चाहिए? थ्योरी सेशन नहीं है ये। कोई बच्चा अगर ये सोच रहा है कि सर थ्योरी सेशन अटेंड करूं ना करूं, कहाँ है थ्योरी सेशन बता? ये थ्योरी है, थ्योरी सेशन नहीं है ये। भूल भूल मत करना ये वाली कि सर थ्योरी हम नहीं पढ़ेंगे, हमको तो वन शॉट थ्योरी नहीं करनी है। तरीका ही बदल दिया बेटा पूरा, क्योंकि थ्योरी पढ़ के नहीं होता है बेटा सिलेक्शन, ये करके होता है सिलेक्शन। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा, मैं थ्योरी पढ़ा के छोड़ दूंगा, नहीं कर पाओगे यार क्वेश्चन तुम, तुमको गुजरना पड़ेगा उससे। तो जब तुम उस प्रोसेस से गुजरते हो तब तुम उस चीज को सीखते हो, नहीं गुजरोगे नहीं सीखोगे। बाकी फॉर्मूला रट के तो हर कोई चला जाएगा बेटा, लेकिन ये केजी को माइक्रोग्राम में कन्वर्ट करना, ये आपने यहाँ सीख लिया, एग्जाम में जरूरत पड़ेगी, कम से कम कॉन्फिडेंस तो रहेगा कि किया था पहले, हो जाएगा, कर सकता हूं मैं। तो बस यही चाहते हैं कि आप भी एक ऐसे प्रोफेशन में जाएं जिसकी ज़्यादा रिस्पेक्ट हो, वरना भीड़ तो बहुत सारे प्रोफेशन की लग रखी है ऑलरेडी, और उस प्रोफेशन तक पहुंचना है, उस लेवल तक पहुंचना है, थोड़ा कष्ट उठाना पड़ेगा, एटीट्यूड सही रखो, सब बढ़िया है। एक बार इस क्वेश्चन को दोबारा हर बच्चा ट्राई कर लेगा दोबारा से, कुछ ज्यादा कुछ नहीं है, डायरेक्ट फॉर्मूला भी सिंप्लीफाई करके दे दिया। अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी रही तो डायरेक्ट इससे आ जाएगा कि पावर गिवन है, मास डिफेक्ट पर सेकंड निकालना है, तुम धड़ाधड़ निकालोगे। तुमको पता है ये टॉपिक फिजिक्स की वजह से डिफिकल्ट नहीं हुआ, उसमें जो डायमेंशन चेंज हो गया उसकी वजह से थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया ये क्वेश्चन, that's it, और कुछ नहीं है इसमें। केजी का माइक्रोग्राम, सेकंड का आर, दस, बस इस वजह से थोड़ा सा लंबा हो गया, अदरवाइज डायरेक्ट फॉर्मूला था पी अपॉन सी स्क्वायर, खत्म। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, लेट्स मूव अहेड now, है ना। तो अब मैं आपको थोड़ा सा थ्योरी सिखाता हूं पहले तो, और थ्योरी में आपको बताता हूं क्या क्या चीजें हैं। थके तो नहीं हो ना? रुकना मना है, अच्छा वो ऐसा तो कोई गाना भी ना, रुकना मना है थकना मना है। चलो एनीवेज, ये थोड़ा सा थ्योरी इंक्लूड करवाया है। हालांकि तुम लोग बोर्ड्स, बहुत कम बच्चे होंगे जो बोर्ड्स की तैयारी कर रहे होंगे, जो लोग बोर्ड्स के हैं उनके लिए बढ़िया है, आराम से पढ़ लेना एक बार, बढ़िया रिवीजन हो जाएगा तुम्हारा। तो ये लोग लोग थे जिन्होंने सबसे पहले फिजन वगैरह किया था, है ना। हमारे लिए नीट के लिए जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आप ये चीज़ बोर्ड्स में लिख दोगे, अगर फिजन से क्वेश्चन आया है लिख दोगे तो शायद एग्जामिनर खुश हो जाए। इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताता हूँ। देखो ये वही रिएक्शन बेटा है ना, ये रिएक्शन हो चुका है अपना, ये हमने देख लिया, इसको बैलेंस वैलेंस करना सब सीख लिया। यहाँ तो बल्कि अधूरा लिखा है, ये ऊपर 144 वगैरह लिखा भी नहीं है, छोड़ दो, इससे बढ़िया आपने ncert का डायरेक्ट रिएक्शन देख लिया है। मैं आता हूँ इस पे, Nuclear fission can be explained by using liquid drop model. ये क्या है सर, लिक्विड ड्रॉप मॉडल से nuclear fission को एक्सप्लेन कर सकते हैं? सोचिए, अगर एक बड़ी सी पानी की बूंद है, बड़ी सी बूंद, ठीक है, अगर वो ग्रेविटी में ऐसे गिर रही है तो आपको शायद पता होगा कि पानी की बूंद जो ड्रॉपलेट होता है हमेशा मिनिमम सरफेस एरिया अचीव करने की कोशिश करता है बेटा। तो अगर मैं किसी बूंद को ऐसे गिरा देता हूं ना, बड़ी सी बूंद है मान लो गिरा दिया, तो धीरे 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 वो ऐसे डंबल का शेप ले लेगा थोड़ी देर में। डंबल का शेप समझते हो आप, ऐसे शेप ले लेगा थोड़ी देर में, बीच में पतला हो जाएगा, साइड साइड में मोटा हो जाएगा, और लास्ट में ना वो एक बूंद दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो किसी लिक्विड के ड्रॉप को अगर आप, मतलब लिक्विड ड्रॉप को ड्रॉप कर देते हैं ग्रेविटी में, तो वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। ऐसे फिजन को समझा गया था पहली बार में। तो क्या है वो डायग्राम जरा देखो आप, देखो एक लिक्विड ड्रॉप है मान लो, इसको आपने गिरा दिया, ग्रेविटी में गिर रहा है ये, है ना, लंबा हो गया, एलोंगेट हो गया, थोड़ी देर बाद देखो डंबल का शेप आ जाएगा, फिर दो पार्ट में ऐसे डिवाइड हो जाएगा। So this is you know analogy to fission कि टारगेट यू थर्टी फाइव था, इसने एब्जॉर्ब किया एक न्यूट्रॉन, ठीक है ना, forms highly excited U thirty six, याद है यू थर्टी फाइव से you thirty six बनता था, जो कि बहुत ज्यादा अनस्टेबल है। उसके बाद उसका मोशन होता है, नेक सा बन जाता है, एक नेक सा, देखो नेक गला बन गया पतला सा, डंबल शेप में आ गया। उसके बाद ये अलग अलग हो जाता है, क्रिप्टॉन अलग बन गया, बेरियम अलग बन गया, और देखो ती-, दो तीन न्यूट्रॉन अलग निकाल दिए उसने। तो लिक्विड ड्रॉप टेस्ट इसको बोलते हैं। लिक्विड को ड्रॉप करेंगे वो भी दो पार्ट में ऐसे डिवाइड हो जाएगा। अच्छा, इससे क्वेश्चन आया क्या सर कभी? आया है ना बेटा, सन 2000, थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन है बट फिर भी कर लो। It is possible to understand nuclear fission on the basis of liquid drop model, है ना, मेसॉन थ्योरी पता नहीं क्या है, प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल, पागल ही हो जाओगे देख के, independent particle model of the nucleus, क्या है सही आंसर? लिक्विड ड्रॉप मॉडल। आया है क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि नहीं आया ना, तभी पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तभी पढ़ा रहा हूं, आया है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आएंगे बेटा हम लोग थोड़ा फ्यूजन पे। मजा आ रहा है ना पढ़ने में बेटा? ये तरीका अगर आपको सही लग रहा है ना पढ़ाई का, द मेथड ऑफ प्रिपरेशन, कि पढ़ो और सीधा पीवाईक्यू करो, तो मुझे बता जरूर देना। कहाँ बताओगे? कमेंट बॉक्स में। I will look at your comments. ये क्लास आज ज़्यादा लंबी नहीं है, ये क्लास मेरे ख्याल से अगले 20 मिनट में ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि टॉपिक्स ही खत्म हो जाएंगे। फिर अपन सीधा 12:30 बजे मिल रहे हैं to practice more questions. But अभी जो भी ऐसा है उसको खत्म करते हैं पहले, है ना। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। अच्छा, और कुछ थ्योरी में बताने को था क्या मेरे पास? हाँ, एक चीज़ सुनो, सुनो ध्यान से। आप, अ, कितनी एनर्जी जानते हो? मान लो फिजन हुआ है ना, एक फिजन हुआ यूरेनियम का, कितनी एनर्जी निकलती बेटा? 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
है ना। क्या ये किसी मास के डिके की वजह से ही आया है, है ना बेटा, क्योंकि एनर्जी का फॉर्मूला ही वही होता है, है ना, एम सी स्क्वायर। कितने मास के डिके से ये एनर्जी आती है पता है? 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितना मास का डिके होता है तो आता है इतना एनर्जी। तो मास का डिके है 0.1% of mass of fission nucleus. जो फिजन न्यूक्लियस, जिस, जिस न्यूक्लियस में फिजन हो रहा है उसका करीब करीब 0.1% मास होता है। This is just a fact, याद रखने वाली चीज है। दशमलव एक प्रतिशत मास का डिके होता है, जिसकी वजह से इतनी एनर्जी निकल के आती है। बस फैक्ट है, थोड़ा सा याद रखो, कई बार डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चंस आ जाते हैं उसके लिए, ठीक है। बाकी ये वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, 93% एनर्जी मिलती है और 7% गामा में मिलता है, फोटोन में मिलता है, थोड़ा बहुत फोटोन वोटोन भी निकलता है, याद है ना, गामा, गामा एमिशन होता है, एक्चुअली गामा डिके बोलते हैं आप, थोड़ा सा लाइट निकला बस, उससे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होता, ए की वैल्यू चेंज नहीं होती, जेड की वैल्यू चेंज नहीं होती, बस एक फोटोन निकल जाता है। तो ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल चीज़ है, एक रीडिंग आप मार लोगे काफ़ी रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये लिक्विड ड्रॉप वाला, है ना, मॉडल, क्योंकि इससे क्वेश्चन आ चुका है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बेटा, अब चलते हैं nuclear fusion पे, ठीक है। It is phenomenon of fusing two or more lighter nuclei to form a single heavy nucleus. तो दो छोटे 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 लाइटर न्यूक्लियस मिलेंगे, एक हैवी न्यूक्लियस बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल ए और बी मिले, ठीक है, उन्होंने सी बना लिया, और साथ ही साथ एनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलेगी, फ्यूजन में एनर्जी निकलेगी, एनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलेगी। ये बहुत हाई टेम्परेचर पे किया जाता है, अभी बताऊंगा क्यों होता है हाई टेम्परेचर पे। तो बेटा जो सन से एनर्जी आ रही है, सन में क्या चल रहा है? फ्यूजन चल रहा है। सन में क्या चल रहा है? फ्यूजन चल रहा है। हाई टेम्परेचर है वहां पे बहुत, तो जबरदस्त तरीके से फ्यूजन चल रहा है और एनर्जी निकल रही है। अब एक इंपॉर्टेंट बात, जो सी का मास होता है, C is the product, right? C का जो मास होता है ना बेटा, is less than total mass of A and B. देख रहे हैं आप कितना इंटरेस्टिंग चीज है। ए और बी का मास अगर आप जोड़ोगे तो उसकी वैल्यू ज्यादा आएगी सी के मास से। क्यों है ऐसा? ऐसा इसलिए है बच्चे क्योंकि C is more stable, right? अच्छा सोचो तो ये फ्यूजन हुआ क्यों? ताकि स्टेबल हो जाए सी। दो ए और बी थे, परेशान थे लाइफ में, बहुत अनस्टेबल थे, मिल गए, स्टेबल न्यूक्लियस बनाया। अच्छा स्टेबल मतलब बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा की कम? बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा। तो बाइंडिंग एनर्जी कहां से आई होगी सर? बाइंडिंग एनर्जी बेटा यहां से आती है, mass defect into C square, मतलब ज्यादा मास का सैक्रिफाइस हुआ होगा। डेल्टा एम is mass का सैक्रिफाइस, डेल्टा एम मतलब डिफरेंस ऑफ मास ना, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट का, है कि नहीं? तो ज्यादा मास का सैक्रिफाइस हुआ है, तब जाके ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी आई है और वो स्टेबल बन पाया है। तो ज्यादा मास का सेक्रीफाइस मतलब मास बेचारे का कम है, समझ रहे हैं? ज्यादा मास सेक्रीफाइस करके बनाया है उसने, तो मास इस बेचारे का कम है दोनों के एडिशन से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सर इससे भी क्वेश्चन आया है क्या? इससे भी क्वेश्चन आया है क्या? ये देखो 2004, if in nuclear fusion process, है ना, the masses of fusing nuclei be M1 and M2, जो फ्यूज हो रहे हैं M1 M2 मिलके कुछ और बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? तो M3 बना रहे हैं। तो बताओ कौन सा सही है? M1 M2 मिलके M3 बना रहे हैं, बताओ कौन सा सही है, जल्दी बताओ बेटा। डी है ना बच्चे, बिल्कुल सही है, 40 का आंसर होगा डी। M3 यानी कि जो नया वाला बना उसका मास कम है बाकी दोनों के एडिशन से, और मास कम का मतलब समझ में आया ना, बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा है, स्टेबल हो जाता है ना फ्यूजन के बाद, तो स्टेबल होने के लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा है। कैसे होगा बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा? जब ज्यादा से ज्यादा मास का सेक्रीफाइस करेगा वो, और ज्यादा मास का सेक्रीफाइस कर दिया मतलब कम मास का बन गया खुद ही, तो पहले से मास कम हो जाता है। ठीक है, चलिए अच्छा एक और क्वेश्चन कराता हूँ बेटा। क्वेश्चन ही मेन है ना, मेन चीज तो दे-, देखो क्वेश्चन ही है, बाकी तो आप कितना भी थ्योरी पढ़ लें सिलेक्शन थोड़ी ना होगा थ्योरी से। अब देखो फिजन के बारे में क्या पूछता है आपसे एक बार, 2005, 2005 में पूछा कि इन एनी फिजन प्रोसेस, मान लो फिजन का प्रोसेस चल रहा है, तो ratio of fission products upon parent nucleus. अच्छा ये प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट जो बन के निकला है ना, और ये है आपका पेरेंट न्यूक्लियस जो पहले से था, इनका जो मास का रेशियो आएगा वो कितना होगा? सेम लॉजिक है यहाँ पे, सेम लॉजिक है यहाँ पे, एकदम सेम लॉजिक है। कैसे सर? देखो जो प्रोडक्ट बना बेटा वो ज्यादा स्टेबल होता है, है ना बच्चे, ज्यादा स्टेबल होता है। तो सर प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी भी ज्यादा होती होगी, हाँ, तभी आपने देखा होगा हम लोग जब बाइंडिंग एनर्जी निकालते थे तो binding energy of product minus reactant करते थे, क्योंकि प्रोडक्ट का ज्यादा होता है, बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा, स्टेबल है वो ज्यादा, इसीलिए। और बाइंडिंग एनर्जी ज्यादा के लिए खूब खून खराबा हुआ होगा बेटा, यानी कि बाइंडिंग एनर्जी कहाँ से आई होगी, delta M into C square से आई होगी, तो खूब मास का खून खराबा हुआ होगा, मास खूब सारा बर्बाद हुआ होगा, और इसीलिए प्रोडक्ट का मास कम हो जाता है। तो जो मास है वही तो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, तो आपकी बाइंडिंग एनर्जी बढ़ गई, लेकिन बेचारे मास को जाना पड़ा। मास ने बोला अच्छा चलता हूं, दुआओं में याद रखना, मेरे बाइंडिंग एनर्जी का जुबा में स्वाद रखना, समझ रहे हो? तो less than one is the correct answer. तो प्रोडक्ट का मास कम होता है, किसके मास से? रिएक्टेंट के मास से। लिख लो कुछ लिखना है तो, बाकी समझते जाओ पूरा, है ना, that is more important.
ये बेटा दिशा पब्लिकेशन वाली बुक से है, ठीक है। आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा, आप सारे क्वेश्चन एक बार दोबारा कर लेना। और अगर आपके पास कोई पीवाईक्यू की बुक नहीं है अभी तक तो आप ये बुक ले भी सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे चैप्टर्स के अगर आप पीवाईक्यू ऐसे लगा के जाओगे ना, मैं बता रहा हूँ आपको 80 टू 90% क्वेश्चन नीट में ऐसा लगेगा कि सब किया हुआ है, ये भी देखा हुआ है, वो भी देखा हुआ है, क्योंकि रिपीट ही तो होता है stuff. C is the correct answer है ना बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं। और, और कोई क्वेश्चन कराना है क्या? अच्छा, अभी फ्यूजन थोड़ा खत्म कर लेते पहले, है ना। Let's complete the fusion first. तो ये अच्छा पॉइंट था, राइट, कि जो सी का मास होगा वो दोनों के मास के एडिशन से कम होगा। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। 30 वाले करा दो, कराते हैं, सारे करा देंगे, डोंट वरी, है ना, डोंट वरी। ये है बेटा कुछ फ्यूजन रिएक्शंस, आप देख रहे हो दो हाइड्रोजन मिलके जो है वो हीलियम टाइप बना रहे हैं, ये सब चीजें, है ना। ये सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए है, ncert का फोटो लेके डाल दिया है, बाकी नीट के लिए जरूरी नहीं है। हाँ, जिसको बोर्ड्स का एग्जाम देना है वो इस, इसमें से एक दो रट के चला जाए, और अगर उसमें क्वेश्चन आ गया कि explain fusion, give some examples, है ना, तो आपको शायद पूरा लिख लाख के सब बताना पड़ेगा। तो आप, आप पढ़ लेना जो बोर्ड्स वाले हैं, ठीक है। बाकी नीट वालों को ये याद वाद करने की जरूरत नहीं है, सारा हो जाता है आसाम से, है ना, आराम से। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं कि फ्यूजन पे क्वेश्चन आ सकता है क्या। अगर क्वेश्चन आ सकता है तो क्या आएगा, देखो कहता है mass defect in nuclear fusion reaction is 0.05%, percent में गिवन है। तो कहता है what amount of energy will be liberated in 1 KG fusion reaction. सोचो, कॉमन सेंस लगाओ बेटा, मास डिफेक्ट परसेंटेज में है, किस चीज का परसेंटेज है वो? 0.05% किस चीज का परसेंटेज है? टोटल मास का। टोटल मास कितना है? 1 केजी। तो 1 केजी फ्यूल इस्तेमाल किया गया है इस फ्यूजन में, उसका 0.05% is your mass defect. तो क्या मैं लिख सकता हूं मास डिफेक्ट इज 1 केजी का 0.05% यानी कि 0.05 अपॉन 100 बेटा, यहां से आ जाएगा मास डिफेक्ट। आ गया मास डिफेक्ट, केजी में आएगा देखो, क्योंकि 1 केजी लिखा है आपने, यहां से मास डिफेक्ट आ गया। कहता है एनर्जी कितनी लिबरेट होगी <laughs> तो एनर्जी क्या होगी भाई? Delta M into C square, खत्म। तो आप कैलकुलेशन देख लो एक बार जल्दी से, है ना। ये मास डिफेक्ट हो गया 0.05 अपॉन 100, तो इतना आ जाएगा, और मल्टीप्लाइड बाय सी स्क्वायर करना है, एम सी स्क्वायर, तो ये मास हो गया, ये सी स्क्वायर हो गया, खत्म। तो मास कितना आया था यहाँ से, मैं करके बता देता हूँ ना, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मास आया था 0.05 अपॉन 100, सी स्क्वायर कितना हो जाएगा 3 इंटू टेन की पावर एट का होल स्क्वायर। अब जो भी आएगा यार, ये 9 हो जाएगा, ये 10 की पावर 16 हो जाएगा, ये आपका 5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा, है ना। अब सॉल्व वॉल्व करके देख लो, जो भी आता है आंसर दे दो।
45 फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेल्व के आसपास कुछ तो आएगा, ये इसका आंसर है। तो फ्यूजन में भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि मास डिफेक्ट गिवन है, इतना परसेंट है, इतना है, निकालो। पीवाईक्यू देखो पीवाईक्यू में भी आया 2013, ये तो काफी रिसेंट क्वेश्चन है। कहता है certain mass of hydrogen is change to helium by process of fusion. क्या बन रहा है? हीलियम। कौन सा प्रोसेस है? फ्यूजन। मास डिफेक्ट कितना है? Point zero two eight six six A M U. अब देख इंटरेस्टिंग हो गया क्वेश्चन। हमने जो किया उसमें मास डिफेक्ट बेटे केजी में था, है ना, है ना, है ना। तो एनर्जी निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला लगाया सर ने? Delta M into C square. लेकिन तुमको जो क्वेश्चन वहां पे दिखाया गया बेटे, वहां पे जो क्वेश्चन दिखाया गया है उसमें किसमें है? एएमयू में है मास डिफेक्ट। तो आप ही बताओ मुझे कौन सा फॉर्मूला लगाना सही रहेगा? अगर मास डिफेक्ट एएमयू में है तो कौन सा फॉर्मूला लगाना सही रहेगा भाई? Delta M into nine thirty one point five. तो देखो डेल्टा एम इतना हो गया, राइट, बस आप कुछ नहीं है, delta M into nine thirty one point five लगाओ और देखो आंसर भी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही गिवन है। लेकिन एक कहानी में ट्विस्ट है यहाँ पे, मैं बताता हूँ क्या है। लास्ट में इन्होंने लिख दिया पर एएमयू बताना है। पर एएमयू का मतलब कितने न्यूक्लियॉन्स हैं उससे डिवाइड करना पड़ेगा फाइनल आंसर को भैया। देखो आपने इसको मल्टीप्लाई किया है ना, ये डेल्टा एम है zero point zero two eight six six, ये लगभग हजार के आसपास है, नाइन थर्टी वन, हजार से थोड़ा सा कम। अगर हजार से मल्टीप्लाई करता तो 28 आंसर आता, 28.66 आता, लेकिन उससे थोड़ा कम है तो कुछ 26 आएगा। 26 आएगा, बच्चा तुरंत जाके ए पे क्लिक कर सकता है। अज्ञान में डूबा हुआ बालक सीधा जाएगा, बोलेगा sir 26.7 is the correct answer. नहीं, ये लास्ट में जो पर एएमयू लिख दिया ना, अब आप देखोगे कौन सा एलिमेंट है, हीलियम। कितने न्यूक्लियॉन्स हैं? 4, उससे डिवाइड करना पड़ेगा। पर न्यूक्लियॉन हो गया, पर एएमयू का मतलब पर न्यूक्लियॉन हो गया। तो 26.7 डिवाइडेड बाई 4 आप करेंगे तब जाके आपका आंसर आएगा। तो मेरे ख्याल से 6.675 वाला ये वाला आपका सही आंसर होता है इसका, है ना बेटा। ये ये गलतियां मत करना, ये होता है यार, छोटी मोटी चीजें ऐसी लिखी होती है ना, वहीं से एग्जाम आपको डिफिकल्ट लगना शुरू होता है। लेकिन अगर एनफ प्रैक्टिस करके जाओगे तो दिमाग सही चलेगा, प्रैक्टिस की कमी रहेगी तो ये सब दिमाग नहीं चल पाएगा। क्योंकि जब आप गुजरते हैं इन चीज़ों से तो आपको याद हो जाता है, अच्छा एक बार मेरे से ये गलती हुई थी, once upon a time I made this mistake, तो you will be more careful कि अच्छा कहीं पर एएमयू तो नहीं पूछा, एक बार चेक कर लूँ, अच्छा पूछा है पर एएमयू तो 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, है ना बेटा। तो ये थोड़ा सा है ना विजिलेंट हो जाएंगे आप ज़्यादा प्रैक्टिस करते करते। आइए अब आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चंस पे क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं ना, एक क्वेश्चन ये वाला कराता हूं आपको। Fusion reaction takes place at high temperature. मैंने बोला था ना हाई टेम्परेचर पे होता है। अब देखो उसके रीजंस क्या क्या गिवन है। Nuclei break up at high temperature, atoms get ionized at high temperature, kinetic energy is high enough to overcome Coulomb's repulsion between the nuclei, molecule breakup at high temperature. देखो यार, फ्यूजन में दो एलिमेंट्स को पास आना है, पास आओ पास आओ, है ना। मान लो दोनों में से कोई भी क्लोजअप करके नहीं आया है तो पास आना नहीं हो पाएगा। तो बेसिकली यहां पे क्लोजअप नहीं करने का मतलब है कूलॉम्ब रिपल्शन। कूलॉम्ब रिपल्शन होता है बेटा, रिपल्शन की वजह से ये पास नहीं आ पाते हैं। भाई ऐसा थोड़ी आना है, बस उनको समा जाना है, नया एलिमेंट बनाना है भाई। एटॉमिक लेवल पे बात हो रही है पास आने की, ऐसे नहीं कि दो एलिमेंट बस पास आ रहे हैं। एटॉमिक लेवल पे बेटा प्रोटॉन प्रोटॉन जो है उन दोनों के, उनको पास आना है, राइट। तो कूलॉम्ब रिपल्शन तो होगा, इसके प्रोटॉन्स इसके प्रोटॉन्स दोनों मना करेंगे कि नहीं तुम क्लोजअप करके नहीं आओ, तुम भी क्लोजअप करके नहीं आओ, तुम्हारे मुंह से बास आ रही है, हम नहीं आ रहे तुम्हारे पास। अगर कूलॉम्ब रिपल्शन हाई है तो ये पास नहीं आ पाएंगे, फ्यूजन नहीं हो पाएगा। तो हम लोग इनका टेम्परेचर बढ़ा देते हैं। टेम्परेचर बढ़ाने से इनके पास काइनेटिक एनर्जी आ जाती है। अब वो काइनेटिक एनर्जी किसी की सुनती नहीं है, वो बोलती नहीं है कि हम सुनेंगे तुम्हारी। कूलॉम्ब्स लॉ लगता रहे जितना फोर्स लगाना है, काइनेटिक एनर्जी इतनी हाई है कि ये समा जाते हैं एक दूसरे में। फिर गाना बजता है, हम तुझ में इतना डूब गए जैसे मछली दरिया में, और फिर ये नया एलिमेंट बना के तैयार हो जाता है। तो this is the correct answer C. अब हम फ्यूजन कर जाएंगे, तो C is the correct answer. Kinetic energy is high enough to overcome the Coulomb repulsion at high temperature. ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया सर, ये भी हो गया अपना मोटा मोटी क्लास फिनिश है। ठीक है, तो ये तरीका आपको अच्छा लग रहा है ना, बेटर, पहले से बेटर है ना तरीका। अब मैं खाली थ्योरी पढ़ाऊँ डेढ़ घंटे में, इससे अच्छा है ना बेटा थ्योरी के साथ साथ सारे क्वेश्चंस खत्म कर दूँ। तो मेरे ख्याल से हमने ये भी कर लिया, देखो ये भी कर लिया है। ये कौन सा क्वेश्चन है भाई, थर्टी नाइन में क्या पूछा है, एक बार कर लेते हैं ना इसको भी। देखो तो क्या लिखा है, fission of nuclei is possible because binding energy per nucleon in them. यार फिजन पूछ रहा है, फिजन किसका होता है, बहुत हैवी वालों का। तो हैवी वालों में क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी डिक्रीज होती है। हैवी में आप जाते हैं तो जैसे जैसे मास नंबर बढ़ाएंगे बाइंडिंग एनर्जी कम होती जाती है। तो देख लो कहाँ लिखा है डिक्रीज, ये लिखा है decrease, decrease with mass number at high mass number, यही तो है।
है ना। जितना आप मास नंबर बढ़ा रहे हैं एनर्जी कम हो रही है, इसीलिए अनस्टेबिलिटी है और इसीलिए फिजन हो रहा है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ज़्यादातर चीज़ें मैंने करवा दी। हाँ, एक क्वेश्चन मेरे को ये वाला कराना था 2008 वाला, इसमें डाउट्स था लोगों को, आपको भी है क्या इसमें डाउट ये वाले क्वेश्चन में? इसमें ना क्या बोला गया है कि एम जो है बेटा यहाँ पे, अभी एक बोनस क्वेश्चन आएगा, ठीक है, एक बोनस क्वेश्चन आएगा मस्त वाला, तो क्लास अभी एंड नहीं हुई है, आप मेरे को 10 मिनट और दो बस, क्लास एंड हो जाएगी 10 मिनट में, लेकिन पूरा करके जाओ बेटा, कुछ अच्छे क्वेश्चंस और करा देता हूँ ना, क्वेश्चंस ही तो करने हैं, तैयारी is all about doing questions. कहता है एम एक एटम है, ठीक है, एमपी और MN mass of proton है, मास ऑफ न्यूट्रॉन है, ठीक है। तो बताइए proton neutron respectively in U, तो बाइंडिंग एनर्जी अगर, अ, बीई से आप डिनोट कर रहे हैं तो कौन सा रिलेशन सही है? देखो इसको देख के कई बच्चे कंफ्यूज हो गए, मैं तुमको कहता हूँ तो क्यों कंफ्यूज हो जाते हो बेटा तुम ऐसी चीजों में। देखो सिंपल है, बहुत सिंपल है, ध्यान से सुनना। Mass defect is given by theoretical mass minus practical mass, correct बेटा? ठीक है sir. Theoretical mass, number of protons into mass of proton plus number of neutron into mass of neutron. कल पढ़ाया था, याद आ रहा है ना बेटा ये सब? थ्योरेटिकल ऐसे तो निकालते हैं, number of proton Z into mass of proton, number of neutron into mass of neutron, minus practical mass. Practical mass of जो न्यूक्लियस है उसको उन्होंने बोला है सिंपली एम ए जेड, ऐसा लिख रहे हैं इसको, ये प्रैक्टिकल मास है, actual mass of the nucleus. तो ये हो गया आपका डेल्टा एम। तो सर इसमें बाइंडिंग एनर्जी कहाँ है? वो तो बाइंडिंग एनर्जी भी पूछ रहा है। तो बाइंडिंग एनर्जी बराबर delta M into C square, यानी कि डेल्टा एम बराबर binding energy upon C square, सही है, binding energy upon C square, तो यहाँ पे रख दो, तो ये हो जाएगा आपका binding energy upon C square बराबर दिस, लंबा चौड़ा इक्वेशन। क्या है लंबा चौड़ा इक्वेशन? This minus this. अब उन्होंने क्या किया है, पहले ऑप्शन में आप देखोगे ना, चलो मैं लिख के करा ही देता हूँ यार, क्योंकि बहुत बच्चों का डाउट आया था ये वाला, इंस्टाग्राम पे मैंने देखा था, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर ये वाला क्वेश्चन करा दो, सर ये वाला क्वेश्चन करा दो। क्या था क्वेश्चन नंबर ये? 34, हाँ बिल्कुल सही है, माइनस एम ए जेड। अब देख बेटा क्या कर, इसको इधर ले आ इस तरफ लेफ्ट की तरफ, और इसको उधर ले जा राइट की तरफ, तो क्या आंसर आएगा? एम ए जेड बराबर, ये सारा छाप दो इधर, टेप दो पूरा, है ना, और माइनस ये आ जाएगा binding energy upon C square, यही आपका आंसर। तो ऐसे लिखा हुआ है कि देख के डर लगता है कि अरे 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 ये, ये कौन सा एक्सप्रेशन है भाई, ये क्या लिख दिया यहाँ पे, है कुछ नहीं, यहाँ से आ रहा है, जो मैंने कल आपको पढ़ाया है वहीं से आ रहा है, थोड़ा सा रीअरेंजमेंट है, that's it. तो मेरे ख्याल से पहला वाला ही ऑप्शन सही होगा क्या, ए है क्या, है बेटा, ए है क्या आंसर, हाँ ए है, है ना, डन हो गया। एक बोनस क्वेश्चन देता हूँ, मजेदार क्वेश्चन देता हूँ, फिर इस सेशन को हम लोग एंड करेंगे, है ना। कोई क्वेश्चन बच गया है क्या, जल्दी से एक बार देख लेते हैं। कोई क्वेश्चन अगर थ्योरेटिकल बचा है तो उसको खत्म कर लेते हैं, राइट। आ जाओ, तेरह के तेरह क्वेश्चन करने हैं। Solar energy is due to fusion, अभी अभी बताया था फ्यूजन की वजह से होता है, है ना। ये वाला क्वेश्चन अपना हो ही गया, ठीक है ना, 53 अपना कर ही लिया हमने। ये देखो तो बेटा 49 कर पाओगे, इसमें फिजन वर्ड यूज कर दिया है, बाकी इसमें कुछ है नहीं, देखना तुम, ठीक है। ये एलिमेंट हो गया, ये टूट रहा है एक्स में और वाई में और दो न्यूट्रॉन निकाल रहा है। कहता है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन एक्स और वाई का 8.5 है, इसका भी 8.5 है, इसका भी 8.5 है, और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इसका यूरेनियम का, ये जो यूरेनियम है इसका 7.6 है, तो टोटल एनर्जी लिबरेटेड कितना होगा कह रहा है। कैसे करते थे, ये क्वेश्चन हो चुका है एक्चुअली, सिमिलर क्वेश्चन हमने कल किया भी है इसका, है ना। तो इसका सिंपल सा तरीका है sir, binding energy of product है ना, minus binding energy of reactant. Product में क्या क्या है, एक्स और वाई, पर न्यूक्लियॉन दिया है ना, 8.5 पर न्यूक्लियॉन है ना, तो एक्स का हो जाएगा 8.5 इंटू एक सौ सत्रह, इतना न्यूक्लियॉन है, और वाई का भी उतना ही होगा क्या, देखो वाई का बाइंडिंग एनर्जी भी इतना ही है 8.5 और न्यूक्लियॉन्स भी है 117, तो इसको मैं 2 से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ बेटा, एक्स और वाई दोनों आ गए, पूरा प्रोडक्ट का आ गया। इसका भी 117 इंटू एट पॉइंट फाइव, इसका भी 117 इंटू एट पॉइंट फाइव, जोड़ दो, डबल हो जाएगा, प्रोडक्ट का हो गया। माइनस करके अब आपको लिखना है रिएक्टेंट का, रिएक्टेंट में क्या है बेटा, यूरेनियम, उसके न्यूक्लियॉन्स कितने हैं 236, 236, और उसका बाइंडिंग एनर्जी कितना है पर न्यूक्लियॉन 7.6। तो आप यहाँ पे लिखेंगे 236 मल्टीप्लाइड बाय 7.6, खत्म, सॉल्व कर दो, आपका आंसर आपके सामने होगा, है ना, डन एंड डस्टेड। फिर 2021 में सेम क्वेश्चन आ गया था विथ वैल्यूज चेंज, ठीक है। तो मैं बस कोशिश कर रहा हूं आपको इतना कॉन्फिडेंस दे दूं, इतना कॉन्फिडेंस दे दूं बेटा कि आप टेंशन ही ना लो कुछ भी। सारे टाइप के क्वेश्चन मैं करा रहा हूं जितने भी आज तक आए हैं फिजन फ्यूजन से। In nuclear fusion process the stable suitable nuclei for fusion, हल्के वाले, हल्के वाले, हल्के वाले होंगे तो फ्यूजन होगा, भारी वाले होंगे फिजन हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया।
ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्टी पूछ रहे हैं, थर्टी है ना। चलो अच्छा है, मैंने तुम्हारा चैट देख लिया। अच्छा, ये मोमेंटम वाला, रिकॉइल वाला, अरे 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 समझ गया समझ गया, मैं तुम्हारी बात समझ गया। हाँ, ये पॉइंट हमने डिस्कस नहीं किया था, है ना। अच्छा अच्छा पॉइंट है। चलो, वैसे वैसे बहुत आसान है, वैसे बहुत आसान है। देखो रिकॉइल क्या होता है बेटा, मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, वो बंदूक से गोली वाला पढ़े हो कभी? हैं? देखो तो होता क्या है ना बेटा, जब बंदूक में से गोली निकल जाती है, ये मान लो ऐसे बंदूक है, ठीक है, गोली निकल गई, तो होता क्या है ना, जो गोली का मोमेंटम होता है मैग्नीट्यूड वाइज, वही बंदूक का मोमेंटम होता है मैग्नीट्यूड वाइज। अब ये आता कहां से है, अगर आपको बैकग्राउंड सुनना है तो सुनिए। जो बंदूक गोली में फोर्स लगाएगा, गन जो है बुलेट में फोर्स लगाएगा, उतना ही फोर्स बुलेट गन के ऊपर लगाएगी। एक्शन रिएक्शन, इसने उस पर फोर्स लगाया, उसने इस पे फोर्स लगाया, होता है ना, गोली चलाओ तो पीछे चले जाते हो, तो बोलोगे हाँ सर हाँ सर ट्राई किया है सर ये वाला, है ना, ट्राई किया तो पक्का यूपी से हो, मिर्जापुर से हो क्या भाई? I hope तुमने ट्राई ना किया हो तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन होता यही है कि गोली आगे जाती है, बंदूक पीछे, रिकॉइल इसी को बोलते हैं, ठीक है। अब नेट फोर्स जीरो होता है सिस्टम का, दोनों को अगर एक साथ मान लोगे तो नेट फोर्स जीरो है। कैसे सर नेट फोर्स जीरो कैसे है? सिस्टम मान लिया ना, बहन ने भाई को पीट दिया, भाई ने बहन को पीट दिया, घर की बात रह गई, इंटरनल फोर्स है, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है। और जब जब इस धरती पे एक्सटर्नल फोर्स जीरो होगा बेटा, तो जो नेट मोमेंटम है वो कंजर्व्ड रहेगा। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि मोमेंटम ऑफ बुलेट है ना, मोमेंटम ऑफ बुलेट बराबर मोमेंटम ऑफ गन हो जाता है। अच्छा, ऐसा ही होता है जब फिजन होता है या फिर कोई चीज टूट के निकलता है। तो मान लो कोई एक पार्टिकल है, उसमें से कोई पार्टिकल टूट के निकल गया, तो उसका मोमेंटम और इसका मोमेंटम जिससे टूटा है उसका मोमेंटम दोनों सेम रहेंगे मैग्नीट्यूड वाइज। तो रिकॉइल क्या है? रिकॉइल ये है कि गन से बुलेट तो आगे चला गया, बट कितनी स्पीड से गन पीछे आ रहा है, that is recoil. तो सेम है, मान लो कोई बड़ा न्यूक्लियस है, है ना, उसमें कोई छोटा सा पार्टिकल निकल के चला गया, तो ये कितने से पीछे आया, that is recoil. तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी मैं आपको समझाता हूं एक बार, है ना, बहुत सारे बच्चों का डाउट है। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक न्यूक्लियस है जिसका मास है कैपिटल एम, है ना, it emits a photon of frequency nu and the nucleus recoils, the recoil energy will be. अच्छा ठीक है, अब देखो मैं आपको समझाता हूं, इसको एक बार अपन डायग्राम में पूरा बना लेते हैं, ठीक है, उसके बाद सॉल्व कर देते हैं, खत्म है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। न्यूक्लियस का मास कितना है, एम, ठीक है सर, तो मैं एम मास का एक न्यूक्लियस बना लेता हूं यहाँ पे, ये देखो न्यूक्लियस बना लिया मैंने, कितनी गंदी हैंडराइटिंग बना रहा हूँ, सॉरी बेटा, कोई बात नहीं, काम चला लो। कहता है फोटोन की फ्रीक्वेंसी कितनी है बेटा, फोटोन की फ्रीक्वेंसी है न्यू। अच्छा, इसमें से जो फोटोन निकला उसकी फ्रीक्वेंसी है न्यू। अच्छा एक बात बताओ, आ, फोटोन का मोमेंटम आता है आपको लिखना? Momentum of photon H by lambda. अरे रे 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 रे, वेवलेंथ ऑफ फोटॉन बराबर एच अपॉन पी या फिर मोमेंटम ऑफ फोटॉन बराबर एच अपॉन लैम्डा होता है। सर लेकिन लैम्डा तो गिवन नहीं है सर। ये, ये कहाँ पढ़ा होगा आपने पता है? डुअल नेचर में। नहीं पढ़ा तो याद कर लो यार, एच बाई लैम्डा होता है। H C by lambda is energy of photon, H by lambda is momentum of photon. अच्छा, लेकिन सर लैम्डा तो गिवन नहीं है, तो सोच स्पीड ऑफ लाइट से ही तो चलता है फोटॉन, फोटॉन what light, तो सी बराबर न्यू इंटू लैम्डा हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा, स्पीड बराबर फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा, स्पीड बराबर frequency into nu is the frequency. तो सोचो वन अपॉन लैम्डा को क्या लिख सकते हैं आप? आप वन अपॉन लैम्डा को लिख सकते हैं न्यू अपॉन सी। तो यही जो फॉर्मूला है ना, आप देखो ये फॉर्मूला वैसे ज़्यादातर बच्चों को पता भी होगा, बट फिर भी मैं समझा रहा हूँ तो अच्छे से समझाऊंगा ना यार, है ना। तो लैम्डा को आप लिख सकते हैं nu upon C, H C upon nu is the momentum of photon. हाँ या ना? सोचो, आराम से सोचो यार, मेरे को जल्दीबाजी नहीं है, तुमको भी नहीं होगी मेरे ख्याल से, तुम्हारी कौन सी सीईओ के साथ मीटिंग है ना। तो जो फोटॉन निकला है जिसका फ्रीक्वेंसी न्यू गिवन है, उसका मोमेंटम ये रहा। देख लो एक बार जल्दी से, समझ में आया? एच बाई लैम्डा है ना, और वन बाई लैम्डा को लिख सकते हैं अपना ये वाला, है ना, तो न्यू बाई सी हो गया। ठीक है सर, तो एच न्यू उल्टा तो नहीं कर दिया मैंने? हाय रे नमूनो, उल्टा लिखवा दिया नमूनो। वैसे तुम्हारी क्या ही गलती है इसमें, मेरी गलती है। तो एक्चुअली लैम्डा होगा <laughs> एक्चुअली लैम्डा होगा सी बाई न्यू, मेरे को नीचे सी लिखना था ऊपर न्यू, है ना, कोई बात नहीं। अब सही है? अरे अब सही है, आ, हो जाता है, बड़े बड़े शहर में छोटी छोटी बातें होती रहती भाई। यहाँ तक सही लिखा था, लिखने में थोड़ा सा उल्टा हो गया। हाँ, तो ये हो गया मोमेंटम ऑफ फोटॉन। अब बेटा जितना मोमेंटम ऑफ फोटॉन है, सोचो क्या उतना ही मोमेंटम आपके न्यूक्लियस का भी होगा? क्या उतना ही मोमेंटम आपके न्यूक्लियस का भी होगा? हाँ। तो मान लो आपका न्यूक्लियस ना you velocity से भाग जाता है, you velocity से पीछे भाग जाता है, तो सोच उसका मोमेंटम क्या हो जाएगा? तो सर उसका मोमेंटम हो जाएगा एम इंटू you, है ना, एम मास हो गया, you is the velocity, तो m into U is the momentum, और ये हो गया आपका h nu divided by C, ये हो गया मोमेंटम ऑफ फोटॉन। सही लिख रहा हूं बिल्कुल? अब यहां से थोड़ा सा कांड शुरू होगा, मैं आपको बताता हूं क्या कांड है, ठीक है ना।
आपसे क्या पूछा है, ये इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछा क्या है। देखो आपसे पूछा गया है, चलो आप मोमेंटम मोमेंटम तो निकाल लोगे, दोनों का मोमेंटम आपने बराबर कर दिया, बट आपसे क्या पूछ रहा है कि रिकॉइल एनर्जी कितनी होगी। अब बेटा तुम मुझे बताओ एनर्जी कैसे लिखोगे तुम, मैं बताता हूं तुमको, तुम क्यों बताओगे, मैं बताता हूं। देखो एनर्जी तुम लिखोगे recoil energy half M U square. Kinetic energy ऐसे तो लिखते हैं ना, यहां से तो तुमने एक रिलेशन निकाल लिया बेटे कि ऐसे ऐसे होगा, ठीक है। अब तुमको क्या लिखना है, हाफ एम यू स्क्वायर। अब सोच के देखो आप हाफ एम यू स्क्वायर आखिर कैसे लिखेंगे, है ना। You have to write down the energy of the, uh, nucleus. Nucleus का आपके पास मोमेंटम जरूर है, एम इंटू यू है आपके पास, लेकिन आपके पास एनर्जी नहीं है। तो एक सिंपल सा लॉजिक लगा के देखो, अगर आप यहां से यू की वैल्यू भी कैलकुलेट कर लेते हो, उसको उठा के आप वहां पे डाल देते हो, तो भी आपकी एनर्जी आ जाएगी। तो बेसिकली दो चीजें हैं, एक तो एनर्जी का इक्वेशन लगेगा हाफ एम यू स्क्वायर, और एक आपका लगेगा ये वाला इक्वेशन एम यू बराबर H nu divided by C. तो बस यहां से आप यू की वैल्यू निकाल लो, H nu by C upon capital M हो जाएगा, उसको आप वहां पे रख दो, आपका आंसर आ जाना चाहिए। या मैं ही करके बता देता हूँ, तुम पे काहे डालूं, है ना, चलो मैं ही करके बता देता हूँ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, फटाफट कर लेते हैं। तो जो यू का फॉर्मूला है यहां से नीचे से, वो आ रहा है H nu divided by M into C. अरे ठीक है बेटा, इसको उठा के वहां रखते हैं, आ जाओ। तो आपका एनर्जी क्या मिलेगा, एनर्जी रिकॉइल एनर्जी हाफ हो गया, यहाँ पे एम हो गया, है ना। अब यू का स्क्वायर है, स्पीड का स्क्वायर है, तो यहाँ पे you will get H square, यहाँ पे you will get nu square, यहाँ पे you will get M square, यहाँ पे you will get C square. एक मास ने एक मास को मार दिया, आपका आंसर क्या आ रहा है पता है? आपका आंसर आ रहा है, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ क्या, सॉरी हट जाता हूँ। आपका आंसर आ रहा है H square nu square upon two M C square. अब I hope ऐसा ही कुछ ऑप्शन होना चाहिए, है ना, वही है, बी वाला आ रहा है शायद, है ना, B should be the correct answer. देखो ये वाला आ रहा है, हो गया बेटा, B is the correct answer, H square nu square upon two times M C square. तो कर लोगे आज के बाद, रिपीट करना है? अरे बोलो, शर्मा मत, रिपीट करना है तो जल्दी बोलो, कर देते हैं फटाफट, जल्दी से कर देते हैं। देखो हमने देखा कि फोटॉन का जो मोमेंटम है वो था H nu by C, H nu upon C. हमने देखा जो पार्टिकल का मोमेंटम है न्यूक्लियाई का, मास एम है, वेलोसिटी you है, तो इसका मोमेंटम हो जाएगा एम इंटू यू, दोनों का मोमेंटम बराबर। यहां से हमने यू निकाल लिया तो यू हो जाएगा H nu divided by M into C, U आ गया। हमसे पूछा रिकॉइल एनर्जी, रिकॉइल वेलोसिटी पूछता तो ये आंसर था, रिकॉइल वेलोसिटी पूछता तो ये आंसर था। रिकॉइल एनर्जी पूछ रहा है, half M U square, U उठा के यहां रख दिया, थोड़ा सा कांड किया है, हल्का फुल्का इधर उधर कैलकुलेशन वगैरह, आंसर आ गया। दिल बनाओ बेटा, कम ऑन। तो थर्टी डन है, रिपीट कर दिया, बता था लंबा सॉल्यूशन हो जाता है तो रिपीट तो करवा ही लेते हो, है ना। 56 है ना बेटा, 56 कोई बच्चा पूछ रहा है, 56 में आ जाते हैं एक बार। 56 क्या है भाई? An electron with rest mass m naught moves with speed of 0.8 c. अच्छा, its mass when it moves with this speed is. अच्छा, आपको पता है ये जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का क्वेश्चन है एक्चुअली, है ना। बहुत पहले देखो आया था 1991 में, अब नहीं पूछते हैं इससे, लेकिन एक फॉर्मूला है, याद कर लेना, ठीक है। फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। तो बेटा फॉर्मूला होता है the mass बराबर, मतलब किसी स्पीड में जब आप मास निकालते हो ना, तो फॉर्मूला क्या होता है, m naught that is the rest mass जो कि गिवन है, आप देखोगे क्वेश्चन में, इनटू अंडर रूट ऑफ, मतलब divided by, sorry, under root of 1 minus v square upon c square, ये फॉर्मूला होता है बेटा, ठीक है। तो v आपको गिवन रहेगा कि कितना स्पीड पे भाग रहा है आपका इलेक्ट्रॉन, और c तो स्पीड ऑफ लाइट है। तो आप देखेंगे अगर हमारे क्वेश्चन में तो क्या दिया है कि 0.8 c से भाग रहा है अपना इलेक्ट्रॉन, 0.8 इंटू सी से भाग रहा है। तो देखो m बराबर m not upon, पूरा सॉल्व मैं नहीं करूंगा यार, तुम कर लेना, है ना, 1 माइनस we square हो गया 0.8 c, उसका स्क्वायर, 0.8 का स्क्वायर 8 इंटू आठ सिक्सटी फोर, तो ये बन जाएगा आपका मेरे ख्याल से point six four C square upon C square. अब सॉल्व कर लोगे, कर लेना यार, कहाँ लगे हो, है ना, you will get the answer from here, ठीक है। एलसीएम ले लेना, C square will LCM, यहाँ पे सी स्क्वायर आ गया, यहाँ पे point six four C square आ गया, बस उसको डिवाइड डिवाइड करके देखना, कैलकुलेशन हो जाएगा, you will get the answer. और बताओ, और कोई दिक्कत है या खत्म करें क्लास को? देखो तुमको ऐसा लग रहा होगा कि क्लास खत्म हो गई है, है ना, फ्यूजन व्यूजन सब सर ने करा ही दिया है, मेरे को बस लेकिन 2 मिनट चाहिए होगा आपका, सिर्फ 2 मिनट, एक वैरायटी बस बच गई है, बोनस क्वेश्चन है ये, इससे रिलेटेड सवाल नहीं देखा गया है आज तक, लेकिन मैं बोनस क्वेश्चन की तरह तौर पे दे रहा हूं क्योंकि ये जेई वगैरह में बहुत बार आया है, तो मैं चांस नहीं लेना चाहता। पीवाई को तो मैंने सारा करा दिया, लेकिन एक बोनस क्वेश्चन कर लो यार, अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोलता है देखो, कहता है what is the energy released by fission of 1 gram uranium 235। 1 gram uranium 235 sample है आपके पास, ये मास डिफेक्ट नहीं है, ये अगर आप इसको मास डिफेक्ट समझ रहे हैं तो मैं बता दूं ये मास डिफेक्ट नहीं है, ये एक्चुअल मास ऑफ फ्यूल है। ये फ्यूल कितना लिया गया है, फ्यूल क्या है यहाँ पे इस रिएक्शन में, फ्यूल है अपना यूरेनियम 235। फ्यूल का मास है बेटा 1 ग्राम। पूछता है कि अगर 1 ग्राम का फिजन हो जाए पूरा का पूरा, कितनी एनर्जी निकलेगी। फटाफट समझा देता हूं, 2 मिनट में आंसर आ जाएगा, फिर आपकी छुट्टी है, ठीक है। देखो देखो भैया इसको सॉल्व कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूं। पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि 1 ग्राम यूरेनियम में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं।
या फिर कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियाइज हैं, क्योंकि जितने नंबर ऑफ न्यूक्लियाइज होंगे उतना फिजन होगा। मान लो इसमें मिलता है हमको 4000 एटम्स हैं, तो इतना फिजन होगा, 4000 एटम का फिजन होगा। और एक फिजन में कितनी एनर्जी? 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो 4000 एटम, तो 4000 फिजन, तो टोटल एनर्जी इंटू 200 कर देंगे। अब मेरे को नहीं पता 4000 आएगा एटम्स की 5000 आएगा एटम्स की कितना आएगा, वो तो चलो मोल कंसेप्ट है, बट आपको मैं मोटा मोटी बात समझा रहा हूँ कि अगर ग्राम में फ्यूल गिवन हुआ है, गिवन है, तो आप उससे ये निकालेंगे कि इसमें एटम्स कितने हैं, कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं मल्टीप्लाइड बाई एक फिजन रिएक्शन की एनर्जी 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, आंसर आ जाएगा। तो बस मेरे को आप 2 मिनट का टाइम दीजिए, इसको मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कैसे नंबर ऑफ एटम्स आप निकालोगे। वैसे तो आप मोल कंसेप्ट जानते हो, आप तो मेरे को पढ़ा दोगे ये टॉपिक, बट फिर भी पढ़ा रहा हूँ तो मैं ही पढ़ा देता हूँ फिलहाल, है ना। यूरेनियम का जो मास है वो 235 ग्राम है। तो आप ऐसा बोलते हैं ना कि जो इसका मास होता है, मोलर मास जो होता है, उसमें कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स होते हैं, कितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, तो सर एवोगैड्रो नंबर के बराबर। पढ़ा है ना बेटा ये सब। मान लो तुमसे मैं वाटर मांगू कि मेरे को तुम, अ, एक मोल ऑफ वाटर दे दो या ऐसा कुछ बोल दूं मैं तुमको, तो ये सब तो आता होगा ना तुमको। 235 ग्राम मतलब 1 मोल हो जाएगा, और 1 मोल का मतलब हो जाएगा Na। तो हाइड्रोजन H2O, पानी, एक मोल ऑफ पानी मांग लिया, कितना ग्राम लाओगे भाई मेरे लिए? मानो तुम्हारे घर आ गया मैं, तुम डॉक्टर बन चुके हो, है ना, या फिर बनने वाले हो, मैं पूछता हूँ पानी पिलाओगे? कहते हो हाँ सर पिलाएंगे। तो एक मोल पानी ले आओ, कितना लाओगे? 18 ग्राम, क्योंकि 18 gram is the molar mass. Similarly अगर 1 मोल यूरेनियम की बात की जाए तो 235 ग्राम। तो एक मोल में इतने मॉलिक्यूल्स होते हैं, एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो आप समझ ही गए, यानी कि 235 ग्राम में इतने मॉलिक्यूल्स हैं। तो सोचो एक ग्राम में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, तो 235 में Na है एवोगैड्रो नंबर के बराबर, तो एक में कितने होंगे? Na upon 235। ये आ गया आपका नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। अब, अब सिंपल है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ गया। एक मॉलिक्यूल के फिजन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतनी एनर्जी निकलती है, तो इतने के फिजन में कितनी निकलेगी, इंटू 200 कर दो। ये बोनस क्वेश्चन है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूँ, हल्का सा एक्स्ट्रा, एकदम जरा सा, जिसमें थोड़ा सा मोल कंसेप्ट भी आ गया आपका। तो सिंपल सी बात है बेटा, 235 ग्राम अगर उसका मोलर मास है तो that is corresponding to 1 mole and 1 mole corresponds to these many number of molecules. कितना है वो? 6 इंटू टेन की पावर 23 अपॉन 235 इंटू 200, मल्टीप्लाई कर लोगे ना तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अगर मल्टीप्लाई किया गया, देखो यहाँ पे किया हुआ भी है, एन ए 235 200, आंसर आएगा बेटे 5 इंटू टेन की पावर 23। अब थोड़ा बोनस मिल रहा है तो थोड़ा सा और ले लो, ज्ञान मिल रहा है तो लेके जाना चाहिए। इसको मैं तुमको बोल दूं जूल में कन्वर्ट करो बेटा, पढ़ाया हुआ है, कुछ नया नहीं है। जूल में कन्वर्ट कर दो तो तुम क्या करोगे, इतना आया सर इंटू वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस थर्टीन करेंगे सर, तो जूल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखो नीचे लिखा भी है जूल में कन्वर्ट करके, देख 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 देख, ये आया था इंटू वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस थर्टीन किया, ये जूल में आ गया। और मजेदार बात, अब एक और यूनिट होती है किलो वाट आवर, जिसमें आपका घर का बिजली का बिल आता है। कहते हैं ना, अरे इस बार दस यूनिट आ गया भैया, इस बार बीस यूनिट आ गया, पचास यूनिट आ गया बिजली का बिल। वो यूनिट होती है kilo watt hour. Kilo watt hour में अगर कन्वर्ट करना पड़ गया तो ये यूनिट का कन्वर्जन जरा सीख लो, क्या पता कल को काम आ जाए, क्या पता कल को काम आ जाए। एक किलो वाट आवर से अगर आप जूल में जाना चाहते हैं तो देखिए कैसे जाएंगे, मैं बताता हूं आपको। किलो के लिए टेन की पावर थ्री, किलो से वॉट में जाने के लिए टेन की पावर थ्री। वॉट का मतलब है जूल पर सेकंड, है ना बेटा, टेन की power three is for kilo, watt का मतलब है जूल पर सेकंड। और एक आर में कितने सेकंड होते हैं? एक आर में होते हैं छत्तीस सौ सेकंड। तो छत्तीस सौ सेकंड, ये सेकंड ये सेकंड खत्म, बचा क्या? सिर्फ जूल। अरे मजा आया सर, है ना। देख लो फिर से सुन लो भाई, फिर तुम बोलोगे सर चमका दो सर एक बार ढंग से। किलो के लिए टेन की पावर थ्री, वॉट को लिख सकते हैं जूल पर सेकंड, और एक आर, किलोवाट आवर, आर में कितने सेकंड होते हैं? छत्तीस सौ सेकंड होते हैं एक घंटे में। तो छत्तीस सौ सेकंड, सेकंड ने सेकंड को मारा, बचा सिर्फ जूल। तो अगर किलोवाट आवर से जूल में जाना है तो आप मल्टीप्लाई करेंगे छत्तीस सौ इंटू टेन की पावर थ्री से, है ना बेटा, छत्तीस सौ इंटू टेन पावर थ्री से, या फिर थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स भी कर लेते हैं कई लोग। तो किलोवाट आवर से जूल में जाने के लिए इससे मल्टीप्लाई, लेकिन हम तो जा रहे हैं जूल से किलोवाट आवर, उल्टा जा रहे हैं, तो डिवाइड। तो देखिए जूल था, ये डिवाइड कर दिया, किलोवाट आवर में कन्वर्ट हो गया अपना आंसर। कोई कसर नहीं छोड़ी है बेटा मैंने, कोई कसर नहीं छोड़ी है। कहां से क्वेश्चन आ जाएगा, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएगा। मेरे क्लास में जो बच्चा पढ़ के जा रहा है न्यूक्लियाई, nuclear fission, fusion, हर क्वेश्चन होगा उससे। और ये मैं सिर्फ कह नहीं रहा हूं, ये मैंने तुमको दिखा दिया है, है ना, ये यहाँ पे दिख रहा है साफ साफ, रंग बिरंगा कर दिया हमने इसको बेटा पूरा, है ना। लगभग फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं। बाकी जो रेडियो एक्टिव वाला पार्ट है, रेडियो एक्टिविटी वाला, उसी के लिए सेशन रखा है साढ़े बारह बजे, वहां पे आइए, पूरा खत्म कर देंगे। रिवीजन एकदम प्रॉपर होना चाहिए। मैंने फिर वही सेम चीज रिपीट करूंगा, नुक्कड़ नुक्कड़ में दवाई की दुकान है बेटा, और नुक्कड़ नुक्कड़ में आप जानते हैं सारा कुछ है नॉर्मल वाला, डॉक्टर्स बहुत कम है, क्योंकि अगर आप पेन ले रहे हैं तभी एक्सपेक्ट करिएगा कि आप ऐसे किसी प्रोफेशन में जाएंगे जो लोगों की डायरेक्ट जान बचाते हैं। तो थोड़ा सा पेन लेना पड़ेगा, थोड़ा सा कष्ट तो होगा बेटा, लेकिन जिस दिन रिजल्ट आएगा ना, उस दिन लिटरली मतलब तुम सेवेंथ स्काई पे होगे, सातवें आसमान पे होगे, मज़ा आ जाएगा लाइफ में, सच बता रहा हूँ। और जिस दिन रिजल्ट आया, जिस दिन सिलेक्शन हुआ, भले जितने भी नंबर आए, मेरे पास मेल आ जाना चाहिए कि सर इतना नंबर आया, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए मेहनत कर रहा हूँ, तुम्हारे पीछे खड़े होके, कम से कम मुझे पता तो चले, वरना ऑनलाइन में होता ही है ना, हमारे बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है और हमको पता ही नहीं चलता, वो बच्चे बताते ही नहीं हमको कि सर हम आपसे पढ़ते भी थे, हमारा सिलेक्शन हो गया। कुछ लोगों का मेल आता है, तो जितने लोगों का मेल आता है उनका हमें पता रहता है। इंस्टा पे बहुत सारे हैं, दस पंद्रह बीस लोग हैं जिनका साढ़े छः सौ के ऊपर आया है, तो वो सब हमने डाला। कुछ लोग बताते ही नहीं है यार, इतनी मेहनत कर रहे हो सिलेक्शन तो होगा, मेल आ जाना चाहिए भाई, है ना। और बाकी सारी चीज़ कुछ भी अगर आपको चाहिए रिलेटेड टू स्टडीज, आप जाइए link T R dot double E में और सारा कुछ है यहाँ पे, सब कुछ यहाँ से आप उठाइए। टेलीग्राम भी यहीं पे है, देख लो बेटा, टेलीग्राम यहीं से निकाल लेना, लिंक ट्री gaurav गुप्ता, ये सर्च कर दो गूगल में, गूगल भी सबसे पहले ये वाला रिजल्ट दिखाता है, उसके पास कुछ और है नहीं इससे रिलेटेड दिखाने का, है ना। और नीचे अनअकैडमी वाले में जाओ, फ्री स्पेशल क्लास दिख जाएगा आपको। प्लस के जो बच्चे यहाँ पे बैठे हैं अभी, मैं आपको बता दूं, प्लस का प्लानर मंडे, कल है ना मंडे, कल आ रहा है ढंग से एकदम पूरा लिख के कि कौन कौन सा चैप्टर किस किस दिन होगा, और that will be followed very nicely. Fluid mechanics वगैरह वहां पे अभी होने वाला है, है ना। चलिए बेटा, लास्ट में जाते जाते आपको मैं बता दूं कि बहुत अमेजिंग ऑफर्स आए हुए हैं प्लस के लिए, और कल से नया प्लानर लॉन्च हो रहा है प्लस में फिजिक्स के लिए। So that is an amazing thing. New batch के साथ नया प्लानर आपको मैं दे रहा हूं। नाइन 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 जीरो में तीन महीने, सॉरी चार महीने का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है आपको, अमेजिंग यार। और आपको कोड क्या यूज करना है, G G live if you want to take the subscription. इसके अलावा you have twenty two thousand में थ्री मंथ का आइकॉनिक, आइकॉनिक में आपको वन ऑन वन मेंटरशिप भी मिल जाती है। आइकॉनिक में you get the study notes delivered at your door step as well. तो यहाँ पे one on one mentorship is very amazing thing and last three months काफी हेल्प करेगा आपको। सीधा गए सेशन में, आपके जो डाउट्स हैं आप अपने मेंटर से पूछिए और क्लियर करिए, है ना। उसके अलावा neet ug कॉम्बैट है बेटा आज ग्यारह बजे, ठीक है, आज दस अप्रैल है ना, तो आज ग्यारह बजे है, देना आप इसको। स्कॉलरशिप भी मिलती है। अनअकैडमी स्टोर लॉन्च है नौ और दस तारीख को जयपुर में, अगर आप जयपुर में रहते तो जाइए आप यहाँ पे, ये एड्रेस है गोपालपुरा बाईपास। बाकी गूगल मैप में भी सर्च करोगे अनअकैडमी स्टोर जयपुर तो मिल जाएगा। ऑल स्टार बैच, उम्मीद फिर से बैच है ना, बहुत सारे बैचेस आ चुके हैं। कोई भी डाउट है अगर आपको सब्सक्रिप्शन से लेके, इस नंबर पे कॉल करिए और अपना डाउट क्लियर करिए, ठीक है। मजा आया जबरदस्त, nuclear fission and fusion done and dusted. Comment box भर जाना चाहिए बेटा आपके प्यार मोहब्बत वाले कमेंट से, है ना। चलिए मिलते हैं, और कल होने वाला है अपना एटम्स, तो उसके लिए तैयार रहना। कल ग्यारह अप्रैल है, tomorrow we are doing atoms lecture one, दो लेक्चर में होगा और दो दिन इसका भी ब्रह्मास्त्र चलेगा। आज के ब्रह्मास्त्र के लिए आ जाना साढ़े बारह बजे। मिलते हैं, till then bye bye, have a nice day, love you all.